तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। तो गाइस इस सेशन के अंदर हम क्या कवर करने वाले हैं, कवर करेंगे vertical circle को। तो आप फिर शुरुआत करते हैं पहले vertical circle के कंसेप्ट के साथ। तो देखो गाइस vertical circle हमारे पास क्या होता है। अगर हम vertical circle की बात करें तो, तो vertical circle मतलब हमारे पास पार्टिकल इस तरह से एक मोशन एग्जीक्यूट कर रहा होगा इस तरह के सर्कल में, ठीक है। अब यहाँ पर वर्टिकल से क्या मतलब है, वर्टिकल की बात समझते हैं। तो बेसिकली गाइस देखो, अगर हम इस तरह से एक मोशन कर रहा है पार्टिकल, इस तरह से सर्कल में है, लेट्स से हमने यहाँ पर स्ट्रिंग अटैच कर रखी है और हम ऐसे उसको रोटेट करवा रहे हैं, तो इस तरह से पार्टिकल मूव करेगा। तो अभी तभी पार्टिकल मूव कर रहा है ना, इसके ऊपर इंपैक्ट आएगा ग्रेविटी की वजह से भी, ठीक है, क्योंकि लेट से अगर पार्टिकल यहाँ नीचे से ऊपर जा रहा है अगर, तो ग्रेविटी इसको अपोज करेगी। इसी तरह से तब वो ऊपर से नीचे आएगा, राइट, तो ग्रेविटी उसको थोड़ा सपोर्ट कर रही होगी, यानी कि नीचे से ऊपर जाते टाइम उसकी स्पीड कम हो रही होगी, ऊपर से नीचे आते टाइम उसकी जो स्पीड है वो कम हो रही होगी, क्योंकि आफ्टर ऑल इस पार्टिकल के ऊपर एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन एक्ट कर रहा होगा, ग्रेविटी का एक कंपोनेंट इसके ऊपर एक्ट कर रहा होगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन, एक पोजीशन में ये वाली बना रहा हूं, यहाँ पर mg है, और लेट्स से मैं कह रहा हूं कि पार्टिकल यहाँ से ऊपर की तरफ मूव कर रहा है इस तरह से, ठीक है, राइट। तो यहाँ पर एक कंपोनेंट आएगा इस तरह से। अगर ये एंगल मेरे पास यहाँ पर लेट से क्या है, ये वाला एंगल लेट से मैं कह देता हूं यहाँ पर थीटा है, ये वाला एंगल, तो यहाँ पर अपने पास आएगा mg sin theta. तो ये जो mg sin theta component है ये इसके अपोजिट डायरेक्शन में। और लास्ट क्लास के अंदर हमने देखा था सर्कुलर मोशन वाली क्लास में कि अगर हमारे पास टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन अगर हमारे पास क्या हो, नॉन जीरो होता है, तो वो उसकी स्पीड को चेंज करवाता है। ये चीज हमने लास्ट क्लास के अंदर देखी थी सर्कुलर मोशन के बारे में, करेक्ट। तो सर्कुलर मोशन के बारे में हमने लास्ट क्लास के अंदर ये चीज डिस्कस की थी, ठीक है। तो इस mg sin theta की वजह से, राइट, अपने पास इसकी जो वेलोसिटी है वो क्या हो रही होगी इस केस में, चेंज हो रही होगी, राइट। यहाँ पर ऊपर जा रहा है तो डिक्रीज हो रही होगी। इसी तरह से अगर ऊपर से नीचे आ रहा होता है, यहाँ पर वेलोसिटी अगर यहाँ पर होती, ग्रेविटी मेरे पास यहाँ पर नीचे की तरफ mg है ही, राइट। और अगर मेरे पास यहाँ पर ये वाला एंगल जो है ये थीटा होता, तो यहाँ पर अपने पास जो कंपोनेंट है, राइट, जो कंपोनेंट है अपने पास, अगर ये एंगल थीटा है तो यहाँ पर ये वाला एंगल थीटा होगा, तो यहाँ पर जो इसके डायरेक्शन में कंपोनेंट आएगा mg sin theta आएगा इस तरह से। तो इस mg sin theta की वजह से एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आएगा और वो इसकी वेलोसिटी को यहाँ पर क्या कराएगा, इंक्रीज कराएगा। भाई ये तो सीधी सी बात है, कोई भी ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है तो उसकी वेलोसिटी इंक्रीज करती है, नीचे से ऊपर जाता है उसकी वेलोसिटी डिक्रीज करती है। तो यहाँ पर ऊपर जाएगा तो डिक्रीज करेगी, या नीचे आएगा तो इंक्रीज करेगी। तो ये है यहाँ पर vertical circle के अंदर कंसेप्ट कि अपने पास यहाँ पर ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन नॉन जीरो होता है, ठीक है। ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन क्या होता है, नॉन जीरो होता है, तो velocity of the particle will change, velocity of particle will change, ओके, तो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल हमारे पास जो होगी यहाँ पर वो क्या कर रही होगी, चेंज कर रही होगी। तो अभी हम यहाँ पर काफी सारी चीजें देखने वाले हैं, जैसे कि कि Vertical Circle के लिए क्या कोई मिनिमम वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट रहती है, इस पॉइंट के ऊपर क्या मिनिमम वेलोसिटी होनी चाहिए, इस पॉइंट के ऊपर क्या मिनिमम वेलोसिटी होनी चाहिए, इस पॉइंट के ऊपर क्या मिनिमम वेलोसिटी होनी चाहिए। तो एक तो मिनिमम वेलोसिटी की बात करेंगे, फिर इसी तरह से हम बात करेंगे कि अगर मैं किसी भी पॉइंट के ऊपर टेंशन निकालनी हो, ठीक है, कि पार्टिकल लेट से यहाँ पर इस पोजीशन के ऊपर है, तो यहाँ पर टेंशन किस तरह से हम निकाल सकते हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल ये पार्टिकल जो एक स्ट्रिंग के साथ बंधा होगा इस तरह से, तो यहाँ पर एक टेंशन होगी सम, राइट। तो वो टेंशन टी क्या है, तो इन चीजों के ऊपर कैसा भी हमारा फोकस रहेगा। फिर इसी तरह से इस पॉइंट के ऊपर टेंशन और इस पॉइंट के ऊपर टेंशन का जो डिफरेंस है वो क्या होता है, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चंस को अभी हम यहाँ पर आंसर करेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो इन चीजों को अभी हम यहाँ पर अभी निकालेंगे और एग्जाम में इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आप फिर डिस्कशन शुरू करते हैं, राइट। डिस्कस करते हैं कि किस तरह से हमें यहाँ पर इसकी इक्वेशन ऑफ मोशन लिखनी है। इक्वेशन ऑफ मोशन हमने लास्ट क्लास के अंदर सीख लिया है कि सर्कुलर मोशन केस में इक्वेशन ऑफ मोशन कैसे लिखी जाती है, राइट। तो यहाँ पर भी हमें वही काम करना है, जस्ट रेडियल डायरेक्शन में और ट्रांसवर्स डायरेक्शन में इक्वेशन ऑफ मोशन लिखेंगे, राइट। उनको सोल्व करवाएंगे एंड देखेंगे कि किस तरह के रिजल्ट्स हमारे पास यहाँ पर डेवलप हो रहे हैं, ओके। तो आओ फिर शुरुआत करते हैं, देखते हैं क्या कुछ होने वाला है यहाँ पर, ओके। यहाँ तक की चीजें क्लियर है क्या? यहाँ तक कोई डाउट? All good?
सर यहाँ पर सर थीटा कैसे आप डिसाइड करते हैं, मतलब कैसे
थीटा मैंने सब अपनी तरफ से बोला है कि लेट से ये वाला एंगल थीटा है, मैंने माना था वो, ठीक है, ओके। तो अभी के लिए फिलहाल मैंने माना है कि लेट से मान लो कि एंगल थीटा है, कहीं से आया नहीं है, ओके। तो अब गाइस हम प्रॉब्लम को एनालाइज मैथमेटिकली करना शुरू करते हैं। जस्ट मैंने हल्का सा डिस्कशन किया कि प्रॉब्लम में क्या है हमारे पास, और अब मैं इसको मैथमेटिकली यहाँ पर सोल्व करना शुरू करूंगा, ठीक है। तो देखो अपने पास यहाँ पर एक सर्कल मैंने बनाया, ठीक है। मैं बात करता हूं फिलहाल कि हमारे पास जो पार्टिकल है इस सर्कल के टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर है। पार्टिकल जो है वो यहाँ पर है इस पॉइंट के ऊपर। लेट से मैंने इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया ए, ठीक है। अब जो पार्टिकल है यहाँ से ये t इक्वल टू जीरो के ऊपर बैठा है यहाँ पर, राइट। एंड लेट से मैं कह रहा हूं कि आफ्टर सम टाइम टी जो पार्टिकल है वो यहाँ पर आ गया, तो यहाँ से यहाँ तक आने में उसको कितना लगा, टाइम टी लगा। और लेट से जो एंगल यहाँ पर इसने कवर किया ये लेट से एंगल थीटा है, मान लो, मानने में क्या जा रहा है, ठीक है। लेट से अपने पास यहाँ पर इसने इन टाइम टी हमारे पास यहाँ पर जो इसने एंगल कवर किया वो लेट से थीटा है। इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया बी, इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया बी। तो ए से बी जाने में उसने एंगल थीटा कवर किया है in time T, okay. I hope कि इतनी चीज क्लियर होगी, ठीक है। यहां पर पार्टिकल के पास सम वेलोसिटी है, लेट से मैंने कह दिया वी ए। यहां पर पार्टिकल के पास सम वेलोसिटी है, लेट से वी बी।
ठीक है, तो ये हमारे पास यहाँ पर वी ए और वी बी क्या है, स्पीड है पार्टिकल की at point A and point B, ठीक है। वी ए क्या है, speed at point A, speed of particle at point A. इसी तरह से वी बी क्या है, speed of particle at point B, speed at point B. तो ये हमारे पास यहाँ पर स्पीड है पार्टिकल्स की। आई होप कि इसके अंदर किसी को कोई दिक्कत की बात यहाँ तक नहीं होगी। ओके, अब अगर मैं यहाँ पर डिफाइन करता हूँ एक जनरल इंस्टेंट, ठीक है, जैसे कि इसके बीच में मैंने यहाँ पर कोई लेट्स से इस बी वाले इंस्टेंट की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो इस बी वाले इंस्टेंट के ऊपर इसके ऊपर एक एमजी फोर्स सेट करिए डाउनवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से एमजी। अगर ये एंगल थीटा तो क्या ये एंगल भी थीटा होगा? अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, क्योंकि after all these are two vertical lines, right. तो टू पैरेलल लाइंस हमारे पास यहाँ पर ये है और एक लाइन इस तरह से उसको कट कर रही है, तो ये वाला angle will be this angle, okay. तो दोनों एंगल हमारे पास यहाँ पर इक्वल होंगे। अब इसके बाद mg cos theta आएगा यहाँ पर, mg sin theta आएगा इसके अलोंग, मतलब कि ट्रांसवर्स डायरेक्शन में गया mg sin theta और रेडियल डायरेक्शन में आया mg cos theta, ठीक है। तो रेडियल डायरेक्शन में और ट्रांसवर्स डायरेक्शन में हमने यहाँ पर क्या किया, mg के कंपोनेंट को डिवाइड किया, ओके। तो इस बी पॉइंट को मैं थोड़ा ऊपर लिख लेता हूँ यहाँ पर ऐसे, और यहाँ लिख रहा हूं मैं mg sin theta और इधर मैं लिखूंगा mg cos theta, ठीक है भाई। तो इस तरह से रहेगा। तो अगर मैं यहाँ पर अभी रेडियल इक्वेशन लिखूं पॉइंट बी के ऊपर, जो रेडियल इक्वेशन होगी वो क्या होगी, देखो रेडियल इक्वेशन क्या होगी यहाँ पर, mg cos theta है, साथ में टेंशन भी एक्ट कर रही है, mg cos theta भी रेडियली इनवर्ड है, टेंशन अपने पास जो है इस पार्टिकल के ऊपर वो भी रेडियली इनवर्ड है, तो दोनों चीजें यहाँ पर अपने पास क्या रहेंगी, रेडियली इनवर्ड रहेंगी। तो अपने पास यहाँ पर है minus M G cos theta minus में T equal to minus M V square by R, इस तरह से, क्योंकि दोनों फोर्सेज ही हमारे पास यहाँ पर क्या थी, रेडियल इनवर्ड डायरेक्शन में थी, तो इस तरह से अपने पास यहाँ पर ये इक्वेशन आ जाएगी, राइट। तो अपने पास है यहाँ पर T मतलब mg cos theta plus में T is equal to M V square by R, इस तरह से आएगा, ठीक है। तो इस तरह से अपने पास यहाँ पर ये आएगा, ठीक है। इस पॉइंट बी के ऊपर, इस पॉइंट बी के लिए हमने ये इक्वेशन डिफाइन की, पॉइंट बी के ऊपर एंगल थीटा है और वेलोसिटी लेट से यहाँ पर वी है, ठीक है, राइट गाइस। इसको एक काम करते हैं, इसको ना जस्ट वेलोसिटी v बोल रहा हूं मैं यहाँ पर, ठीक है, v भी नहीं कर रहा मैं, इसको जस्ट वेलोसिटी v कर रहा हूँ, ओके। यहाँ पर जो वेलोसिटी इसके ऊपर क्या है, जस्ट v है, ठीक है। और b लेट से इस इंस्टेंट को नहीं कह रहे, इसको सम जनरल बीच का इंस्टेंट कह रहे हैं। लेट से मैंने b को यहाँ पर कह दिया, ये मेरे पास b है, ठीक है। B मैंने यहाँ पर सम अलग पॉइंट बोल दिया है और यहाँ पर लेट से मान लो कि v भी है, और ये कोई बीच का सम जनरल इंस्टेंट है। ओके, तो अपने पास यहाँ पर बी के लिए भी इक्वेशन तो सेम ही होगी, बस वहां पर जो एंगल होगा वो बी वाला आ जाएगा और जो वेलोसिटी होगी वो भी बी वाली हो जाएगी। लेकिन मैं इसको भी डिफाइन करना नहीं चाह रहा एक पर्टिकुलर इंस्टेंट के ऊपर, मैं इसको सब एक जनरल इंस्टेंट के ऊपर डिफाइन करवाना चाह रहा हूँ। तो M G cos theta plus T equal to M V square by R हमारे पास यहाँ पर इसकी फॉर्म रहने वाली है। ओके, तो ये फॉर्म अपने पास यहाँ पर रहेगी रेडियल इक्वेशन की इस दौरान। ठीक है, इतना समझ में आया सभी को? यहां तक कोई डाउट है किसी को, एनीवन?
सर टी माइनस सर टी वहां पर माइनस कैसे लिए सर वो बताइए।
यार तुम्हें कितनी बार बताऊं सेम चीज। अपने पास यहाँ पर जो फोर्स है, राइट, इसके ऊपर दो फोर्सेस हैं, एक एम जी कोस थीटा है रेडियल डायरेक्शन में और एक टेंशन है। क्या टेंशन भी नीचे की तरफ है? क्या एम जी कोस थीटा भी नीचे की तरफ है? रेडियली इनवर्ड डायरेक्शन है क्या वो? रेडियल इनवर्ड डायरेक्शन के लिए क्या बताया था, नेगेटिव की पॉजिटिव? बताओ तुम खुद से।
सर नेगेटिव बताए।
तो फिर नेगेटिव ही तो लगाया है।
तो सर टी उसमें तो वो, वो तो ऊपर का डायरेक्शन तो उसका अपोजिट होता है ना सर।
सॉरी,
सर टी का डायरेक्शन तो अपोजिट रहता है ना सर हमेशा।
अच्छा जी, चलो एक बात बताओ, एक ये पार्टिकल है यहाँ पर और एक यहाँ पर है, इसको रस्सी के साथ मैंने बांध रखा है, टेंशन कैसे एक्ट करेगी इस वाले पार्टिकल के ऊपर, बताना जरा, नीचे की तरफ करेगी कि ऊपर की तरफ करेगी?
सर नीचे की तरफ।
नीचे की तरफ। फिर यहाँ पर क्यों नहीं मान रहे हो कि नीचे की तरफ करेगी ये? अभी तुमने खुद कहा, बताओ ना, क्योंकि ऊपर वाली तो इस वाले के ऊपर एक्ट करेगी ना, यस और नो? टेंशन दोनों तरफ एक्ट करती है, इस वाले पार्टिकल के ऊपर नीचे की तरफ करेगी, इस वाले पार्टिकल के ऊपर ऊपर की तरफ करेगी। ये सेम क्वेश्चन तुम पिछले दो क्लास से पूछ रहे हो, मैं दो क्लास आंसर कर रहा हूँ कि टेंशन दोनों तरफ से एक्ट करेगी, ठीक है, इस पार्टिकल के ऊपर नीचे की तरफ करेगी, इसके ऊपर ऊपर की तरफ करेगी। सबसे तब पहली बार किया था हमने क्वेश्चन ये, छत के साथ एक रस्सी लटकी हुई थी तब किया था हमने क्वेश्चन ये, ठीक है। तब एक पर्सन यहाँ पर खड़ा था और इस पर्सन ने यहाँ पर इसको खींचा था नीचे की तरफ, ठीक है, तो पर्सन के ऊपर टेंशन ऊपर की तरफ एक्ट कर रही थी और सीलिंग के ऊपर नीचे की तरफ कर रही थी। ऐसे ही यहाँ पर इस पार्टिकल के ऊपर नीचे की तरफ करेगी, इस वाले पार्टिकल के ऊपर ऊपर की तरफ करेगी। समझ में आया? तो टेंशन यहाँ पर रेडियली इनवर्ड एक्ट करेगी, जिसकी वजह से यहाँ पर माइनस टी लोगे, ठीक है। तो m g cos theta plus में T equal to M V square by R, तो ये अपने पास यहाँ पर इक्वेशन रहेगी इस दौरान, ठीक है। तो ये अपने पास यहाँ पर रहने वाला है इस तरह से, ठीक है। तो इस जगह पर जो हमने यहाँ पर ये इंस्टेंट डिफाइन किया है, इस जगह के ऊपर हमारे पास कुछ इस तरह से इसका मोशन, मतलब इक्वेशन ऑफ मोशन रहेगी रेडियल वाली, ओके। अब इसी तरह से हम क्या करेंगे, हम करेंगे ट्रांसवर्स इक्वेशन को भी डिफाइन। तो देखो कि ट्रांसवर्स इक्वेशन हमारे पास यहाँ पर इसके लिए क्या रहने वाली है, तो अभी हमारा नेक्स्ट गोल वो है, ठीक है। तो आप फिर देखते हैं कि ट्रांसवर्स इक्वेशन को कैसे डिफाइन करेंगे। तो देखो ट्रांसवर्स इक्वेशन, Transverse equation. तो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में फोर्स कौन सी है यहाँ पर? एम जी साइन थीटा है ना। अब एक बात बताओ, जो एम जी साइन थीटा के वेलोसिटी के पैरेलल है कि एंटी पैरेलल है? पैरेलल है, यस और नो?
पैरेलल है, पैरेलल
तो कैसी इक्वेशन लिखोगे?
पॉजिटिव का होगा।
दोनों पॉजिटिव आएंगे, राइट।
पॉजिटिव।
तो अपने पास है इस तरह से इक्वेशन बनेगी कि vertical circle के लिए जो ए थीटा होता है वो डीवी बाई डी टी होता था, राइट। तो अपने पास m g sine theta is equal to m dv by d t आएगा, उसी इक्वेशन से जो हमने लास्ट क्लास के अंदर डिस्कस की थी, ठीक है। जस्ट यहाँ पर जो एफ थीटा है, right, radial sorry transverse force जो है वो just m g sine theta है, तो यहाँ पर डाला एम जी साइन थीटा और यहाँ पर आया m dv by d t. Velocity क्योंकि पैरेलल थी फोर्स के, तो अपने पास यहाँ पर ये टर्म भी पॉजिटिव है, ये टर्म भी पॉजिटिव है, तो इक्वेशन सेंस बना रही है। लेकिन अगर अपोजिट होती तो एक नेगेटिव साइन हमें यहाँ पर साथ में डालना पड़ता, ताकि हमारे पास या तो दोनों नेगेटिव हो पाए या दोनों पॉजिटिव हो पाए, ठीक है, ताकि इक्वेशन एक सेंस बना रही हो प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग, ओके। तो ये m g sine theta is equal to m dv by d t हमारे पास यहाँ पर रहेगा इस पर्टिकुलर केस के लिए, करेक्ट। तो ये हमारे पास यहाँ पर होगी इसकी ट्रांसवर्स इक्वेशन। ये क्या होगी हमारे पास यहाँ पर इसकी ट्रांसवर्स इक्वेशन होगी। अब गाइस मैं देखो यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ, इस ट्रांसवर्स इक्वेशन को मैं यहाँ पर सोल्व करना चाहता हूँ। इस ट्रांसवर्स इक्वेशन को मैं यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ, सोल्व करना चाहता हूँ। तो आओ सोल्व करते हैं, देखते हैं कि क्या कुछ अपने पास यहाँ पर आने वाला है। तो m से m हमारे पास यहाँ पर कटेगा, बहुत अच्छे। तो अपने पास यहाँ पर क्या बना, अपने पास बना g sine theta is equal to dv by d t. तो इधर थीटा बैठा है, इधर वेलोसिटी बैठी है, तो वेलोसिटी को मैं इन टर्म्स ऑफ ओमेगा लेके आ सकता हूँ क्या? अगर हम वेलोसिटी की बात करते हैं तो ये थीटा डॉट आर होता है, राइट। तो यहाँ पर d बाई डी थीटा आएगा, साथ में अपने पास थीटा डॉट आर आएगा ऐसे। अब आर सर्कल सर्कुलर मोशन कर रहे हैं ना हम यहाँ पर, तो आर इक्वल टू तो कांस्टेंट है, तो इस आर को इस डिफरेंशिएशन से बाहर निकाला जा सकता है, यस और नो। तो ये बनी कुछ इस तरह की एक इक्वेशन। थीटा डॉट को लिख दिया d theta by d t, theta dot को लिख दिया, आ, एक मिनट, यहाँ पर तो डबल डॉट आ जाएगा ना, एक minute just hold on guys, right, double dot आएगा। तो गाइस यहाँ पर ये डबल डॉट रहेगा ओवरऑल, ठीक है, मतलब कि d theta dot by d t आएगा इस तरह से, ठीक है।
सर ये वर्टिकल।
तो ये हमारे पास यहाँ पर इक्वेशन रहेगी फिलहाल के लिए। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखो, d theta dot by d t है, इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, जैसे आर डॉट को लिखते हैं या फिर एक्स डॉट को लिखते हैं, उसी तरह से थीटा डबल डॉट को भी हम यहाँ पर लिखवा सकते हैं, ठीक है। जैसे तुम्हें याद हो आर डबल डॉट को हमने क्या लिखा था, R dot d R dot by d r, right. इसी तरह से थीटा डबल डॉट को भी लिखा जा सकता है, थीटा डॉट साथ में d theta dot by d d theta, इस तरह से। जैसे ये वाला एक्सप्रेशन ट्रू था उसी तरह से ये वाला एक्सप्रेशन भी हमारे पास क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। और काइंड ऑफ हम यहाँ पर क्या करते हैं कि थीटा डॉट को मान लो कि ऐसा फंक्शन ऑफ थीटा है, तो पहले इसको with respect to theta differentiate करेंगे और फिर थीटा को विद रिस्पेक्ट टू टाइम करेंगे, ठीक है। तो थीटा को विद रिस्पेक्ट टू टाइम करेंगे तो थीटा डॉट आ जाएगा और d theta dot by d theta यहाँ पर आएगा, क्योंकि तुमने पहले with respect to theta differentiate किया है चेन रूल का यूज करते हुए, ठीक है। तो ये वाला जो डिफरेंशिएशन है सेकंड ऑर्डर वाला, इस तरह से भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है, ओके। तो यहाँ पर इसको यूज कर लेंगे तो g sine theta is equal to r आएगा एज इट इज, फिर आएगा अपने पास यहाँ पर थीटा डॉट, साथ में आएगा d theta dot by d theta, right, इस तरह से आ जाएगा। तो फायदा गाइस यहाँ पर ये हो रहा है कि अपने पास एक तो यहाँ पर वेरिएबल थीटा है, एक थीटा डॉट है, उनके डेरिवेटिव टर्म्स यहाँ पर प्रेजेंट है, और जो बाकी की चीजें जैसे आर है और जो जी है, ये अपने पास यहाँ पर कांस्टेंट वैल्यूज है, क्योंकि रेडियस कांस्टेंट है ना सर्कुलर मोशन के लिए, राइट। तो बाकी की चीजें यहाँ पर कांस्टेंट है, तो वेरिएबल्स को सेपरेट करो, इंटीग्रेट कराओ। तो देखो अपने पास यहाँ पर क्या निकल के आएगा, g sine theta d theta equal to theta dot d theta dot, और साथ में आर भी बैठा है, इसको इंटीग्रेट करवाएंगे इस तरह से हम लोग, ठीक है। इसको हम यहाँ पर इंटीग्रेट करवाएंगे इस तरह से, ओके राइट। तो ये गाइस अपने पास यहाँ पर चीज रहने वाली है कुछ इस तरह से। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, देखो अब गाइस हमें यहाँ पर लिमिट्स पुट करवानी है। अब हमें यहाँ पर क्या करनी है, लिमिट्स पुट करवानी है कि हमारे पास थीटा डॉट और थीटा क्या है इनिशियली और फाइनल केस में हमें निकालना है after all, right. So what we have to do is, let's say let's say मैं क्या कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं तुम्हें कि लेट्स से हम इनिशियल पॉइंट हमने डिफाइन किया था पॉइंट ए, इनिशियल पॉइंट था हमारे पास पॉइंट ए ये वाला, ए से बी हमें जाना है, ए से बी हमें जाना है, और ये बीच का सम इंस्टेंट था जहां पर हमने इक्वेशन को डिफाइन किया। तो इनिशियल लिमिट ये रही, फाइनल लिमिट यहाँ की होगी। तो इनिशियल के ऊपर जो थीटा डॉट है वो क्या होगा, थीटा डॉट होता है ओमेगा, राइट। तो theta dot at A will be equal to omega at A, और ओमेगा अपने पास क्या होता है, वेलोसिटी डिवाइड बाय रेडियस। तो यहाँ की वेलोसिटी वी ए थी, इस पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी क्या थी, वी ए थी, और यहाँ का जो रेडियस है वो कितना है, आर है, सिंपल जस्ट इस तरह से। तो थीटा डॉट को इनिशियली पुट करोगे तुम यहाँ पर क्या, वी ए बाय आर। तो ये तुम्हारे पास थीटा डॉट है at t equal to zero, ठीक है। इस पॉइंट को मैंने t equal to zero define किया था, तो theta dot at t equal to zero अपने पास यहाँ पर क्या बनेगा, वी ए बाय आर। तो initial limit is V A by R, इस तरह से ऐसे। इसी तरह से फाइनल, फाइनल में गाइस हमें पॉइंट बी के ऊपर, तो पॉइंट बी के ऊपर जो वेलोसिटी होगी एंड डिवाइड बाय आर, समझ में आया? तो final limit is just V B by R, V B by R इस तरह से अपने पास यहाँ पर रहेगा, ठीक है। फिर ऐसे थीटा की बात करेंगे, initially t equal to zero के ऊपर थीटा क्या था, एंगल रोटेटेड, कि कितना एंगल रोटेट हुआ। तो initially t equal to zero के ऊपर थीटा इक्वल टू जीरो है, और बी के ऊपर लेट से ये यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल है इसको मैं लेट से अल्फा मान लेता हूँ। टोटल एंगल रोटेटेड ए से बी में हमारे पास लेट से अल्फा है, तो जीरो से अल्फा जाएगी लिमिट हमारे पास किसकी, थीटा की, ठीक है। तो थीटा की जाएगी जीरो से लेकर के अल्फा। क्या ये अप्रोच यहाँ तक की क्लियर है कि किस तरह से हमने यहाँ पर लिमिट डिसाइड की है, ठीक है। तो t इक्वल टू जीरो के ऊपर वो पॉइंट ए के ऊपर लोकेटेड था, तो पॉइंट ए के ऊपर ओमेगा डाला, पॉइंट बी के ऊपर ओमेगा डाला। इसी तरह से पॉइंट ए के ऊपर थीटा जो था वो जीरो था और पॉइंट बी के ऊपर जो थीटा था वो था अल्फा। तो उनकी वैल्यूज को जस्ट यहाँ पर पुट किया है लिमिट्स के अंदर, और कुछ नहीं किया मैंने, ओके। और अब हम यहाँ पर जस्ट इसको इंटीग्रेट करेंगे और देखेंगे कि हमारे पास क्या निकल के आएगा। साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है, थीटा जीरो से अल्फा जाएगा, साथ में राइट हैंड साइड में आर है, साथ में theta dot square divide by two है। लिमिट अपने पास यहाँ पर क्या जाएगी, V A divide by R से लेकर के V B divide by R, इस तरह से। तो इसको लिमिट्स को पुट कराओ, देखो अपने पास यहाँ से क्या निकल के आता है। तो इधर से आएगा अपने पास यहाँ पर g minus cos alpha, minus में कोस जीरो कितना होता है, वन होता है, राइट। तो अपने पास माइनस माइनस वन तो प्लस वन बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। इक्वल टू अपने पास यहाँ पर क्या आएगा, आर, साथ में अपने पास आएगा V B square divide by R square minus में V A square divide by R square, और साथ में हाफ का फैक्टर था तो हाफ को मैंने निकाल लिया बाहर इस तरह से, ठीक है, राइट। और यहाँ से इस आर स्क्वायर को भी बाहर तुम कॉमन निकाल सकते हो, तो ये बनेगा वन बाई टू आर इस तरह से, साथ में वी बी स्क्वायर माइनस में वी ए स्क्वायर। तो अगर लेट से तुम यहाँ से वी बी स्क्वायर की वैल्यू निकालना चाहते हो, वी बी स्क्वायर की वैल्यू तुम निकालना चाहते हो, तो अपने पास यहाँ पर क्या निकलेगा, V B square will be equal to V A square plus में टू जी आर साथ में वन माइनस कॉस अल्फा। तो इस तरह से गाइज ये इक्वेशन तुम्हारे पास यहाँ पर निकल के आ जाएगी। अब ये इक्वेशन तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये तुम्हें पता होनी चाहिए, ठीक है, और समझ में आना चाहिए कि इक्वेशन कब है। ये इक्वेशन तब है तब ऊपर से नीचे एक पार्टिकल आ रहा है Vertical Circle के दौरान, ऊपर से नीचे तब पार्टिकल आ रहा है तो ये इक्वेशन एप्लीकेबल रहेगी, ठीक है। तो ये है तब ये डाउनवर्ड आ रहा है, when particle is coming down, ठीक है, तो इस तरह से गाइस हमारे पास यहाँ पर चीज होगी। क्या इतना सबको समझ में आया? यहां तक कोई डाउट है क्या किसी को? क्लियर है सब? बढ़िया। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं?
जी सर।
अब गाइस ऐसे अगर मान लो कि पार्टिकल नीचे से ऊपर जा रहा है, तो नीचे से ऊपर जाने में क्या होगा, वेलोसिटी और जो जी साइन थीटा वाली जो एक्सेलरेशन था वो अपोजिट डायरेक्शन होगा, तो एक यहाँ पर नेगेटिव साइन एक्स्ट्रा आएगा, राइट। और इस वाले नेगेटिव साइन के आ जाने से अपने पास क्या होगा, जो बीच में यहाँ पर एक प्लस साइन है ना, ये वाला अपने पास नेगेटिव साइन आ जाएगा। सारी कैलकुलेशन को सिमिलर वे से तुम प्रोसीड करोगे और अपने पास यहाँ पर बीच में जस्ट क्या आएगा, एक नेगेटिव साइन यहाँ पर आ रहा होगा, ठीक है। बाकी सब कुछ सेम रहेगा, बस यहाँ पर बीच में नेगेटिव आएगा। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली सिमिलरली लिख रहा हूँ, similarly while going upwards, while going upwards we get, we get, let's say मैं पॉइंट, लेट्स से, लेट्स से मैं यहाँ पर बात करता हूँ कि ना इसको मैंने पॉइंट सी कह दिया यहाँ पर, ये वाला मैंने पॉइंट सी कह दिया, ठीक है। और ये लेट्स से मेरे पास यहाँ पर पॉइंट डी है, ठीक है। मान लो, मानने में क्या जा रहा है, ये पॉइंट सी पॉइंट डी है और तुम सी से डी पे जा रहे हो, ठीक है, तुम जा रहे हो सी से डी के ऊपर, और लेट्स से जो एंगल यहाँ पर रोटेट हुआ है, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये लेट्स से बीटा एंगल है तुम्हारे पास, ठीक है। तो तुम्हें सी के ऊपर वेलोसिटी पता है, डी के ऊपर तुम्हें वेलोसिटी निकालनी है, सी के ऊपर तुम्हें वेलोसिटी पता है, डी के ऊपर तुम्हें निकालनी है, तो बस क्या करोगे, बीच में नेगेटिव साइन डालोगे, बाकी की फॉर्म सेम रहेगी, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, V D square is equal to V C square, बस बीच में डालोगे नेगेटिव साइन, बाकी सब कुछ same, minus two G R, one minus में कोस एंगल रोटेटेड, कितना एंगल रोटेट हुआ है, बीटा। क्या ये चीज सबको समझ में आई अच्छे से? सारी कैलकुलेशन सेम वे से करोगे, बस जो फर्क आएगा वो यहाँ पे प्लस की जगह पर माइनस आएगा, और वो भी इसलिए आएगा क्योंकि इस इक्वेशन के अंदर हमें नेगेटिव साइन लेना पड़ेगा, क्योंकि आफ्टर ऑल तब नीचे से ऊपर जा रहा है तो हमारी वेलोसिटी और जी साइन थीटा जो है दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, जिसकी वजह से इस इक्वेशन में हमें यहाँ पर एक नेगेटिव साइन डालना पड़ेगा, ताकि दोनों तरफ या तो पॉजिटिव टर्म्स आ रही हो या दोनों तरफ नेगेटिव टर्म्स आ रही हो, ठीक है। तो इक्वेशंस को हमें लॉजिकली करेक्ट बनाना होता है, ठीक है। तो हमारे पास वेलोसिटी क्योंकि डिक्रीज करेगी उस केस में, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर एक नेगेटिव साइन आएगा और फिर हमारे पास इन द नेट यहाँ पर बीच में नेगेटिव साइन आ रहा होगा। तो इस तरह से हमारे पास ये सेकंड इक्वेशन आ जाएगी, तब पार्टिकल नीचे से ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो ऊपर से नीचे आते टाइम ये वाली इक्वेशन, नीचे से ऊपर जाते टाइम ये वाली इक्वेशन, एंड आई होप कि दोनों इक्वेशंस की फॉर्म यहाँ पर सभी को क्लियर होंगी। क्या इतना क्लियर है?
फिर मैं इसको थोड़ा भी सिंपल लॉजिक बताता हूँ कि ये इक्वेशन इसी फॉर्म में क्यों आई। अब हम यहाँ पर उसकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ तक कोई डाउट है क्या किसी को?
सर जो नेगेटिव साइन जो अपवर्ड में पार्टिकल गया तो साइन कन्वर्जन थोड़ा डाउट है।
ये चीजें इतनी मुश्किल हैं क्या यार?
हम्म,
यार तुम मतलब बेसिक्स के बारे में तुम सोचते क्यों नहीं हो? ये चीजें यार क्लास नाइन टेंथ में पढ़ लेते हैं हम कि अगर एक पार्टिकल है तुम्हारे पास इस डायरेक्शन में अगर मूव कर रहा है और एक्सेलरेशन अगर इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो डी एक्सेलरेट करेगा, अगर सेम डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होगा तो वो एक्सेलरेट करेगा। अपोजिट में तो वेलोसिटी कम होगी और अगर सेम डायरेक्शन में तो वेलोसिटी इंक्रीज होगी। जो तुम ये इक्वेशन पढ़ते हो फर्स्ट टाइम क्लास नाइन्थ में कि अगर एक्सेलरेशन सेम डायरेक्शन में है तो ये ऐड होके आएगा, अगर तुम्हारे पास अपोजिट में तो सब्ट्रैक्ट होके आएगा। बस अब इसी चीज को हम यहाँ पर सर्कुलर मोशन के टाइम के ऊपर देख रहे हैं, ठीक है। अपने पास फिर यहाँ पर क्या है, जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है जो कि g sine theta, g sine theta is equal to dv by dt। अगर तुम्हारे पास ये एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन तब सर्कुलर मोशन में है, अगर एक्सेलरेशन तुम्हारे पास वेलोसिटी डायरेक्शन, लेट्स से वेलोसिटी भी इसी तरफ है, एक्सेलरेशन भी इसी तरफ है, अगर दोनों चीजें इसी तरफ है तो वेलोसिटी ऐड होगी, मतलब कि वेलोसिटी इंक्रीज होगी। तो अपने पास dv by dt is a positive quantity, तो ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, इक्वेशन यहाँ पर सही है। लेकिन अगर ये अपोजिट डायरेक्शन में हो गई, जो मैंने लास्ट क्लास के अंदर भी फिगर बना के तुम्हें अच्छे से बताया था कि वेलोसिटी अगर यहाँ पर है, मतलब एक्सेलरेशन यहाँ पर है मान लो नीचे की तरफ, और वेलोसिटी यहाँ ऊपर की तरफ है, ठीक है, जो कि इस केस में है भी जी साइन थीटा और ऊपर की तरफ we velocity, तो हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, तो जी साइन थीटा नीचे की तरफ होगा और वेलोसिटी ऊपर की तरफ जा रही होगी। तो यहाँ पर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, तो क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में तो वेलोसिटी डिक्रीज करेगी, वेलोसिटी डिक्रीज करेगी तो dv by dt will be negative quantity, g sine theta is equal to dv by dt लिखोगे तो अब यहाँ पर जो dv by dt है नेगेटिव क्वांटिटी है इस वाले केस के लिए। अब पॉजिटिव इक्वल टू नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो इसके लिए तुम्हें यहाँ पर एक एक्स्ट्रा नेगेटिव साइन लगाना पड़ेगा, और तभी नेगेटिव साइन तुम कंसिडर करोगे इक्वेशन के अंदर तो लास्ट में तुम्हारे पास यहाँ पर नेगेटिव साइन बचेगा। क्या चीज समझ पा रहे हो?
जी जी सर।
तो इस इक्वेशन के आगे जस्ट नेगेटिव साइन आएगा और इस इक्वेशन के जब स्टेप्स को आगे एज इट इज प्रोसीड करोगे तो यहाँ पर अपने पास नेगेटिव साइन एक्स्ट्रा आएगा इस प्लस की जगह पे। ओके, तो ये है गाइस तुम्हारे पास यहाँ पर इस तरह से वेलोसिटीज के एक्सप्रेशन। ओके, तो अगर सेम डायरेक्शन में है तो सपोर्ट करेगा, अपोजिट डायरेक्शन में है तो अपोज कर, मतलब अपोज करेगा तो यानी कि रिटार्ड करेगा, यानी कि उसकी वेलोसिटी कम हो रही होगी, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर नेगेटिव साइन रहेगा सेकंड टाइम पे। ओके नाइस, तुमने वेलोसिटीज के एक्सप्रेशन देख लिए। अब इसको एक बार थोड़ा सा हल्का सा ब्रेक डाउन करते हैं और चीजों को समझते हैं थोड़ा सा। तो देखो गाइस, इसको सिंपली फॉर्म में ना तुम ऐसे समझ सकते हो कि अपने पास हो क्या रहा है कि अपने पास जैसे ना पार्टिकल है, तब ऊपर वाले पॉइंट के ऊपर है, लेट्स से ऊपर से तो हम नीचे जा रहे हैं इस तरह से, ऊपर से नीचे आए, लेट्स से ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ठीक है। ये एंगल मेरे पास यहाँ पर अल्फा है इस तरह से, ये एंगल मेरे पास यहाँ पर क्या है, अल्फा है इस तरह से मान लो, ठीक है। तो अपने पास जो इसने वर्टिकल डिस्टेंस ट्रेवल किया, ये कितना ट्रेवल किया यहाँ पर, वर्टिकल डिस्टेंस, वर्टिकल डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया अपने पास यहाँ पर ये आर है, राइट। ये वाला कितना होगा, ये भी तो आर है ना, तो इसका कंपोनेंट लोगे इधर तो कितना आया, आर कोस अल्फा आया क्या? क्या इतना समझ में आया सभी को? तो ऊपर वाला कितना बचा, क्या ये चीज सभी को समझ में आई? अपने पास यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस आर था, ओ से लेकर के ए तक का डिस्टेंस आर था, ओ से लेकर के बी तक का डिस्टेंस आर था, क्योंकि after all this is the part of the vertical circle, okay. So ये भी रेडियस आर, ये भी रेडियस आर। अब इस हमने ओबी का कंपोनेंट लिया है इस डायरेक्शन में ऐसे यहाँ पर, तो ये जो लेंथ होगी इस ट्रायंगल का अगर हम यूज करें, ट्रिग्नोमेट्री हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे, तो ये जो साइड आएगी ना, ये वाली, ये साइड आएगी तुम्हारे पास आर कोस अल्फा, और ये कंप्लीट थी आर, तो आर माइनस में r cos alpha will give this value, right, ये वाली लेंथ। तो ये वाली जो लेंथ आएगी वो क्या आएगी, आर इंटू में वन माइनस कोस अल्फा आएगी, आर इंटू में वन माइनस कोस अल्फा आएगी। एंड अगर अब तुम यहाँ पर एनर्जी कंजर्वेशन अप्लाई करो, एनर्जी कंजर्वेशन, क्योंकि आफ्टर ऑल ग्रेविटी है यहाँ पर, ग्रेविटी एक कंजर्वेटिव फोर्स होती है। ग्रेविटी क्या होती है, एक कंजर्वेटिव फोर्स होती है। ग्रेविटी क्या होती है, कंजर्वेटिव फोर्स। तो अगर ग्रेविटी हमारे पास एक कंजर्वेटिव फोर्स है तो वहां पर एनर्जी क्या रहेगी हमारी, कंजर्व रहेगी। तो अगर तुम पॉइंट ए के ऊपर टोटल एनर्जी देखो, पॉइंट बी के ऊपर टोटल एनर्जी देखो, वो सेम आएगी। पॉइंट ए के ऊपर टोटल एनर्जी, पॉइंट बी के ऊपर टोटल एनर्जी क्या आएगी तुम्हारे पास, सेम आएगी, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर किसकी वजह से होगी, ग्रेविटी। ग्रेविटी की पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकाली जाती है पता है सबको? अगर लेट से मैं पोटेंशियल एनर्जी का रेफरेंस यहाँ पर चूज कर लेता हूँ, देखो पोटेंशियल एनर्जी डिपेंड करती है रेफरेंस के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लेट से पोटेंशियल एनर्जी का रेफरेंस ले लिया है, मतलब कि इधर मैंने पोटेंशियल एनर्जी जीरो डिफाइन कर दी है। पोटेंशियल एनर्जी मैंने इस पॉइंट ए के ऊपर क्या कर दी है, जीरो डिफाइन कर दी है। मैंने अपनी तरफ से यहां पर इसका रेफरेंस पॉइंट डिफाइन किया है, क्योंकि आफ्टर ऑल पोटेंशियल एनर्जी एक रेफरेंस पॉइंट के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है, राइट। तो यहां पर मैंने क्या लिया, इसका रेफरेंस पॉइंट चूज किया है। अब ये वाला जो पॉइंट बी है ये इस डिस्टेंस से नीचे है, आर माइनस वन, मतलब आर इंटू में one minus cos alpha amount नीचे है, और तब हाइट नीचे होती है, हाइट एच एल से नीचे, तो वहां पर पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है हमारी, कोई बता सकता है?
M G H
अगर हाइट नीचे हम डिफाइन कर रहे हैं, यहाँ पर रेफरेंस लेवल है तुम्हारे पास जीरो जीरो पोटेंशियल एनर्जी है, और मैं यहाँ पर एक पॉइंट ले रहा हूं जो एच हाइट नीचे है, तो इस पॉइंट के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, कोई बता सकता है मेरे को?
सर एम जी एच होता वहाँ पर माइनस हो जाएगा जी।
राइट, तो यहाँ पर आएगी तुम्हारे पास potential energy minus M G H, क्योंकि नीचे की तरफ है ना ये, तो नीचे है तो नेगेटिव आता है, अगर ऊपर की तरफ होता हाइट एच तो यहाँ पर एम जी एच आता। तो ऊपर की तरफ पॉजिटिव पोटेंशियल एनर्जी होती है, नीचे की तरफ नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी होती है, तो यहाँ पर आएगा माइनस एम जी एच। तो इसी तरह से इस पॉइंट बी के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी कितनी हुई, पॉइंट बी के ऊपर potential energy, potential energy at point A अपने पास है जीरो, तो potential energy at point B अपने पास कितनी होगी, ये होगी माइनस एम जी साथ में आर आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो हाइट है जो एच थी वो अपने पास आर इंटू में वन माइनस कॉस अल्फा, इस तरह से ऐसे, ठीक है। तो इस तरह से अपने पास यहाँ पर ये रही है, ठीक है भाई, ओके। तो इस तरह से अपने पास यहाँ पर ये रही है हमारी, ओके। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर एनर्जी कंजर्वेशन अप्लाई करने जा रहे हैं। तो kinetic energy at point A plus में potential energy at point A equal to kinetic energy at point A, sorry point B plus में potential energy at point B. तो ये मैं यहाँ पर डिफाइन करना है just. Kinetic energy point A के ऊपर क्या होगी, उसकी वेलोसिटी कितनी थी, वी ए, तो अपने पास आएगा half M V A square plus में potential energy at point A zero है, इज इक्वल टू क्या आएगा, kinetic energy at point B. Point B के ऊपर उसकी स्पीड कितनी थी, वी बी थी ना, तो half M V B square plus में potential energy at point B, point B के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, ये रही, इसको डालो यहाँ पर, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या करोगे, पूरी इक्वेशन से एम को गायब कर दो और अब यहाँ से वी बी स्क्वायर की वैल्यू निकालो, तो V B square will be equal to V A square plus में टू जी आर साथ में वन माइनस कॉस अल्फा। तो लो भाई, ये आ गया तुम्हारे पास यहाँ पर रिलेशन। समझ में आई चीजें? क्या ये चीज सभी को समझ में आई है? क्लियर है यहां तक? ओके, तो इस तरह से गाइस हमारे पास यहाँ पर चीजें निकल करके आई हैं। ओके, तो एनर्जी कंजर्वेशन से भी तुम इस चीज को समझ सकते हो, जो अभी तुमने पीछे इतनी मेहनत से रिजल्ट निकाला है, इसको एनर्जी कंजर्वेशन से भी तुरंत निकाला जा सकता था। ये बिल्कुल वही रिजल्ट है जो पहले आया था, देख लो यहाँ पर ये वाला रिजल्ट बिल्कुल सेम है, ठीक है। और ऐसे तुम नीचे से ऊपर जाते टाइम वाला भी निकाल सकते हो, तो ये मेथड टू ले सकते हो इसकी डेरिवेशन का काइंड ऑफ। लेकिन ये जो पीछे वाली मैथमेटिक्स है ना, ये भी तुम्हें क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि देखो हमें नहीं पता एग्जाम में क्या क्वेश्चन आने वाला है, तो तुम्हारे जो बेसिक कंसेप्ट है ये तुम्हारे स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल हर क्वेश्चन में कंसेप्ट इसी तरह से अप्लाई होंगे, ठीक है। तो अगर तुम्हें इक्वेशंस को डिफाइन करना आता है, उनको सोल्व करना आता है, वही चाहिए, क्योंकि प्रॉब्लम सेम नहीं आएगी, कंसेप्ट सेम आएंगे, ठीक है। प्रॉब्लम सेम आना कोई जरूरी बात नहीं है, लेकिन जो कंसेप्ट हम यहाँ पर सीख रहे हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या चीजें क्लियर है यहां तक? डन, इतना समझ में आया सभी को? दोनों मेथड क्लियर है, एनर्जी कंजर्वेशन वाला भी और ये वाला भी, दोनों क्लियर होने चाहिए। कोई डाउट? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं?
Yes sir.
तो अभी देखो भाई नेक्स्ट चीज हम करते हैं यहाँ पर अभी। तो हमने यहाँ पर वेलोसिटीज के तो एक्सप्रेशन देख लिए कि हमारे पास जो वेलोसिटी के एक्सप्रेशन वो किस तरह से रहेंगे और किस तरह से एनर्जी कंजर्वेशन के साथ सेंस बना रहा है वो भी हमने यहाँ पर देखा। अभी हमारे जो रिजल्ट्स आए हैं वो बिल्कुल सही फॉर्म के आ रहे हैं, राइट। तो अभी गाइस हम यहाँ पर जो नेक्स्ट काम करने वाले हैं वो क्या करने वाले हैं, जो मेरे पास ये इंस्टेंट थे ना, एक टॉप मोस्ट इंस्टेंट और एक लोअर मोस्ट इंस्टेंट, राइट। तो अभी मैं वहां पर देखने वाला हूं कि vertical circle के लिए मिनिमम वेलोसिटीज की रिक्वायरमेंट क्या रहेंगी और साथ में वहां पर टेंशन की वैल्यूज क्या रहेंगी। अभी मैं वो डिफाइन करने वाला हूं टॉप मोस्ट वाले के ऊपर और सबसे नीचे वाले के ऊपर। जो मैंने पहले पॉइंट ए और पॉइंट सी कहा था ना, उन्हीं को मैं डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। सेम वेरिएबल ले रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना आए तुम्हें, ठीक है। तो एक ऊपर वाला टॉप मोस्ट पॉइंट मैंने ए डिफाइन किया है, ये टॉप मोस्ट पॉइंट है ए, और ये सबसे नीचे वाला पॉइंट है सी। जैसे मैंने पहले डिफाइन किया था ए और सी, वही मैंने बोला है, ओके। अब देखो यहां पर इन पॉइंट्स के ऊपर खास बात क्या है। अगर तुम इस पॉइंट के ऊपर इक्वेशन ऑफ मोशन डिफाइन करो, यहां पर वेलोसिटी v है ना, इस पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी है वी ए, तो अगर तुम पॉइंट ए के ऊपर रेडियल इक्वेशन डिफाइन करो, radial equation at point A, point A के ऊपर mg और टेंशन दोनों पूरी की पूरी नीचे की तरफ है। क्या इस बात से सब लोग एग्री कर रहे हो? mg भी नीचे है, टेंशन भी नीचे है, तो टेंशन को मैं यहां पर T1 के साथ डिफाइन कर रहा हूं, टेंशन को मैं यहां पर T1 के साथ डिफाइन कर रहा हूं। तो अपने पास टेंशन भी नीचे है और mg भी नीचे है, रेडियली इनवर्ड है, रेडियली इनवर्ड है। तो अपने पास यहां पर आएगा mg plus T is equal to M V square by R. यहाँ पे भी नेगेटिव, यहाँ पर भी नेगेटिव, और ये टर्म तो नेगेटिव होती है, तो पूरी इक्वेशन से नेगेटिव को गायब कर दिया तो हर जगह पर पॉजिटिव साइन आ गया। तो mg plus T is equal to M V square by R. क्या इतना सबको समझ में आया? ये इक्वेशन क्लियर है क्या? टेंशन T1 है तो T1 डाल दिया, वेलोसिटी पॉइंट ए के ऊपर है तो वी ए डाल दिया, ये आ गई इक्वेशन नंबर वन। इतना क्लियर हुआ?
Yes sir.
अब इसी तरह से radial equation at point C define करूंगा, radial equation at point C. अब पॉइंट सी के ऊपर मैं यहां पर रेडियल इक्वेशन तुम्हारे लिए डिफाइन करना चाहता हूं, ठीक है। तो अब देखो यहां पर क्या होगी, यहां पर mg एक्ट करेगी नीचे की तरफ, टेंशन पॉइंट सी के ऊपर एक्ट करेगी ऊपर की तरफ, एंड लेट्स से इस टेंशन को मैं यहाँ पर टी टू कह दे रहा हूँ, ठीक है। ऊपर की तरफ मैंने कह दिया यहाँ पर टेंशन टी टू है और यहाँ पर नीचे वेट कितना है, एम जी है, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर इक्वेशन कैसी होगी, एम जी रेडियली आउटवर्ड है तो एम जी, टेंशन रेडियली इनवर्ड है तो minus T two equal to minus M V square by R, और यहाँ पर जो वेलोसिटी आएगी वो पॉइंट सी के ऊपर है तो यहाँ पर आएगी V C square divide by radius. इतना समझ में आया सभी को? इसके अंदर कोई डाउट है? इक्वेशन नंबर टू लिख दूं इसको मैं इस तरह से। तो इस तरह से गाइस हमारे पास कुछ इक्वेशन निकल करके आ रही है फिलहाल के लिए, ठीक है। अब मैं इन इक्वेशन से तीन चीजें निकालूंगा, ठीक है, कि हमारे पास पॉइंट ए के ऊपर मिनिमम वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए Vertical circle के लिए, पॉइंट सी के ऊपर मिनिमम वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए Vertical circle के लिए, और साथ में जो टेंशन का डिफरेंस है टी वन और टी टू का वो क्या होगा। तो ये तीन चीजें मैं इन दो इक्वेशन का यूज करते हुए निकालने वाला हूँ, ठीक है। तो पहले काम करते हैं, पहले टेंशन का डिफरेंस निकाल लेते हैं क्योंकि वो ज्यादा आसान है यहाँ से निकालना। तो इन दोनों इक्वेशन को क्या करो, जस्ट ऐड करवा दो, right, just add these two equations, ठीक है। तो तब इन दो इक्वेशन को गाइस मैं ऐड करवाता हूं, तो देखो अपने पास यहाँ पर क्या निकल के आता है, अपने पास निकल के आएगा फर्स्ट इक्वेशन प्लस में सेकंड इक्वेशन, ये मैं करवा रहा हूं यहाँ पर first equation plus second equation, ठीक है। तो अपने पास आएगा टू एम जी प्लस में टी वन माइनस में टी टू, ठीक है, two M G T one minus में टी टू, ये अपने पास यहाँ पर निकल के आई left hand side. Right hand side में क्या आएगा, अपने पास आएगा एम डिवाइड बाय आर, साथ में वी ए स्क्वायर माइनस में वी सी स्क्वायर। तो ये अपने पास यहाँ पर निकल के आएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। V A square minus V C square, इसकी वैल्यू गाइस हमारे पास ऑलरेडी है पीछे से, राइट। अगर तुम यहाँ पर देखो, हम ऊपर से नीचे आ रहे हैं, ऊपर से नीचे आ रहे हैं, तो ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो उस केस में हम क्या लिख सकते हैं, from A to C we can write कि जो वी सी स्क्वायर होगा, हमें वी ए स्क्वायर चाहिए ना, वैसे V square minus V C square चाहिए, राइट। तो काम करते हैं, हम सी से ए चले जाते हैं फिर, ठीक है, हम सी से ए चले जाते हैं, फ्रॉम सी टू ए। अगर हम सी से ए जा रहे हैं तो अपने पास यहाँ पर जो वी ए स्क्वायर आएगा वो किसके इक्वल होगा, जो सी के ऊपर स्पीड है माइनस में टू जी आर आएगा, साथ में वन माइनस में cosine of the angle rotated. कितना एंगल रोटेट हुआ यहाँ पर कोई बता सकता है? सी, सॉरी,
One eighty degree. One eighty degree sir.
ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट ए है, तो हम सी से ए तब जाएंगे तो यहाँ पर जो एंगल रोटेटेड हुआ है ये 180 डिग्री हुआ है, राइट। तो यहाँ पर आएगा कोसाइन ऑफ 180, इस तरह से।
Yes.
कोसाइन ऑफ 180 कितना होता है, माइनस वन। तो ये अपने पास यहाँ पर कितना बनेगा, वीसी स्क्वायर है। एक काम करते हैं, वीसी स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड ले जाते हैं, तो वी ए स्क्वायर आएगा माइनस में वीसी स्क्वायर आएगा इक्वल टू, यहाँ पर बना माइनस टू जी आर, साथ में अपने पास वन माइनस माइनस वन आएगा इस तरह से ऐसे, ठीक है। तो अपने पास आएगा वी ए स्क्वायर माइनस में V C square equal to minus four G R इस तरह से। तो ये वैल्यू गाइस हमारे पास यहाँ पर ऐसे निकल करके आएगी, वी ए स्क्वायर माइनस में V C square is equal to minus four G R, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारे पास यहाँ पर निकल के आई है कुछ इस तरह से, ठीक है भाई। तो अभी हम इस वैल्यू को यहाँ पर पुट कराएंगे V A square minus V C square में। लेट्स से इक्वेशन नंबर थ्री थी ये वाली, तो इक्वेशन नंबर थ्री के अंदर इस वैल्यू को हम सब्स्टिट्यूट करा लेते हैं, ठीक है। तो put this value in equation three, put this value in equation three. तो इक्वेशन थ्री के अंदर इस वैल्यू को हम पुट करवाते हैं, देखते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट निकल के आता है। तो इधर था T one minus T two is equal to T one minus T two is equal to M by R, साथ में इधर से निकल के आया माइनस फोर जी आर। एक मिनट, यहाँ पर टू एम जी भी तो था एडिशन में इसके, प्लस टू एम जी भी यहाँ पर एडिशन में था, ठीक है। तो यहाँ पर टू एम जी भी आएगा, तो टू एम जी प्लस में T one minus T two is equal to M by R और यहाँ पर माइनस फोर जी आर। तो आर से आर कट गया, अपने पास यहाँ पर बना T one minus T two is equal to minus six M G, यानी कि T two minus T one जो है यहाँ पर वो अपने पास यहाँ पर होगा सिक्स एम जी। तो ध्यान रखोगे कि पॉइंट सी के ऊपर जो टेंशन है ना वो ज्यादा है, क्योंकि टी टू जो थी वो टेंशन थी पॉइंट सी के ऊपर, राइट। तो यहाँ पर हमें पता चल रहा है कि T two is greater than T one. एक बात तो मैं यहाँ पर यह पता चली कि सी पॉइंट के ऊपर जो टेंशन है वो ज्यादा है पॉइंट ए वाली टेंशन से, ठीक है, राइट। तो लोएस्ट पॉइंट के ऊपर टेंशन क्या होगी, सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। और जो डिफरेंस है टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर और लोएस्ट पॉइंट के ऊपर वो ऑलवेज क्या रहेगा, सिक्स एम जी रहेगा vertical circle के केस में। क्या इतना सबको समझ में आया? ठीक है। तो ये टेंशन डिफरेंस है हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट के बीच में, ठीक है। Tension difference at the highest and the lowest point, okay. I hope कि यहाँ तक की कैलकुलेशन सभी को समझ में आई होगी। और ये वैल्यू डायरेक्ट याद रहे तो गाइस ज्यादा बेटर है, ताकि अगर इनकेस कहीं पे यूज करनी पड़ती है इसको डायरेक्टली यूज कर सकते हो फिर तो, ठीक है, राइट। क्योंकि कुछ चीजें ऐसी याद रहती है ना तो फिर क्वेश्चंस में टाइम कम लगता है। ये स्टैंडर्ड वैल्यू है, याद रहनी चाहिए, ठीक है, कि जो डिफरेंस होता है टेंशन का वो सिक्स एम जी होता है, ओके।
तो ये अपने पास यहाँ पर vertical circle में टॉप मोस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट में टेंशन का डिफरेंस। अब इसी तरह से गाइस मैं यहाँ पर क्या निकालूँगा, वी मिनिमम और वी मिनिमम निकालूँगा पॉइंट ए के ऊपर और पॉइंट सी के ऊपर कि कितनी वी मिनिमम की रिक्वायरमेंट है कि हमारे पास वो vertical circle कर रहा हो। क्योंकि देखो हो सकता है चीज समझना यहाँ पर वी मिनिमम का कंसेप्ट क्यों है, क्योंकि लेट्स से गाइस तुमने यहाँ पर ना काफी कम वेलोसिटी दे दी, अगर तुम इसको कम वेलोसिटी दोगे ना तो जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर जाएगा उसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी, तो हो सकता है कि किसी पॉइंट के ऊपर उसकी टेंशन जीरो हो जाए। तो अगर लेट्स से मैं कह दूँ कि इस पॉइंट के ऊपर उसकी टेंशन जीरो हो गई, अगर उसकी इस पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो हो गई, तो ये टेंशन जीरो होने की वजह से अब जो पार्टिकल है वो आगे सर्कल में मूव नहीं कर पाएगा, क्योंकि सर्कुलर मोशन जो हो रहा है ना वो टेंशन की वजह से हो रहा है, क्योंकि जो रेडियल फोर्सेस होती है ना यही रिस्पॉन्सिबल होती है किसके लिए, इसको सर्कल में मूव करवाने के लिए। अगर तुम्हारी रेडियल फोर्स एक्ट करना बंद कर जाएगी, ठीक है, वो एक्ट कर ही नहीं रही है, तो फिर उस केस में तुम्हारे पास सर्कुलर मोशन भी नहीं हो पाएगा, और फिर ये पार्टिकल जो है वो यहाँ से जस्ट लॉन्च होगा और आगे just normal as a projectile motion जाएगा। जैसे प्रोजेक्टाइल का मोशन होता है ना, राइट, तो आगे प्रोजेक्टाइल मोशन ये एग्जीक्यूट कर रहा होगा इसके आगे, ठीक है। अगर तुम्हारे पास यहाँ पर टेंशन जीरो होगी तो आगे क्या करेगा, जस्ट ये एज अ प्रोजेक्टाइल मोशन तुम्हारा ये जाएगा, ठीक है, यहाँ तक आया और उसके बाद फिर ये ऐसे गिर जाएगा प्रोजेक्टाइल की तरह, ओके। तो इसका इस तरह से फिर मोशन जा रहा होगा, फिर ये सर्कल कंप्लीट नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर एक मिनिमम वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट है सच डैट कि यहाँ पर इस रेंज में कहीं पर भी इसकी टेंशन जीरो ना हो रही हो। टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर जीरो होगी वो चलेगा, इनफैक्ट मिनिमम वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट वहीं पे होती है कि टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो हो रही हो, क्योंकि आफ्टर तब यहाँ पर टेंशन जीरो होगी ना इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर, तो इसके पास यहाँ पर सम वेलोसिटी है, ठीक है, और उस वेलोसिटी की वजह से एक बार तो आगे जाएगा और जैसे ही वो आगे जाएगा टेंशन दोबारा से राइज हो जाएगी, क्योंकि टेंशन जीरो सिर्फ और सिर्फ इस पॉइंट ए के ऊपर है। जैसे ये आगे जाएगा स्ट्रिंग के अंदर टेंशन दोबारा से आ जाएगी। क्यों आ जाएगी? क्योंकि ये यहाँ से तब बाहर की तरफ जाएगा ना तो उसका रेडियस इंक्रीज करने की कोशिश करेगा, और जैसे वो रेडियस इंक्रीज होगा ना तो अपने पास टेंशन दोबारा से आ जाएगी स्ट्रिंग के अंदर, क्योंकि लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग तो कांस्टेंट है ना, वो तो चेंज नहीं हो सकती। तो इस वाले कंपोनेंट की वजह से जो बाहर की तरफ जाना चाह रहा था वो जा नहीं पाएगा, राइट, क्योंकि यहाँ पर टेंशन राइज हो जाएगी स्ट्रिंग के अंदर, ठीक है। तो टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर स्ट्रिंग की टेंशन जीरो हो सकती है, उसके अलावा किसी भी पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो नहीं हो सकती for the vertical circle motion, क्योंकि अगर किसी और पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो होगी फिर vertical circle हमारा कंप्लीट नहीं हो पाएगा, ठीक है, राइट। तो फॉर vertical circle, अगर हमारे पास vertical circle हमारा कंप्लीट हो रहा है तो उसके लिए जरूरी है कि सिर्फ हमारे टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो हो सकती है, बाकी किसी भी पॉइंट के ऊपर जीरो टेंशन नहीं हो सकती है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर डिस्कशन करूँगा किसका, मिनिमम वेलोसिटी रिक्वायरमेंट का, ठीक है, फॉर मिनिमम वेलोसिटी।
कंसेप्ट गाइस मैंने अभी डिस्कस किया, अभी मैं इसको मैथमेटिकली डील कर रहा हूँ। जो अभी मैंने यहाँ पर बोला है उसी कंसेप्ट को यूज करते हुए मैं इसको मैथमेटिकली डील करने वाला हूँ। For minimum velocity at point A, ठीक है, तो देखो हमारे पास पॉइंट ए के ऊपर जो स्पीड थी, या एक बार इस इक्वेशन की बात करते हैं, इक्वेशन वन की। इक्वेशन वन को अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर टी वन को मैं जीरो कर सकता हूँ, ठीक है, टी वन को मैं क्या कर सकता हूँ, जीरो कर सकता हूँ, क्योंकि टॉप मोस्ट के ऊपर जीरो होगी तो चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अपने पास यहाँ पर जो एक्सप्रेशन था M G plus T one था equal to M V square divide by R था। चीज को समझना है, यहाँ पर टी वन को जीरो क्यों कर रहे हैं। अपने पास यहाँ पर वी ए स्क्वायर की जो एक्सप्रेशन है वो ये वाली है। अगर यहाँ पर तुम्हारे पास टी वन जीरो जाए, एम जी तो जीरो है नहीं, एम जी तो जीरो है नहीं, तो अगर टी वन तुम्हारे पास जीरो हो जाए तो यहाँ पर वी ए की मिनिमम वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो for minimum velocity at point A we can put T one as zero, और तब तुम टी वन को जीरो पुट करोगे तो तुम्हारे पास यहाँ पर जो वी ए है उसकी मिनिमम वैल्यू आएगी। तो वी ए मिनिमम स्क्वायर जो है तुम्हारे पास ये आएगा, क्या आएगा, ये जस्ट आएगा तुम्हारे पास यहाँ पर एम से एम कटेगा तो ये आएगा सिर्फ जी आर। तो यहाँ पर वी मिनिमम की जो वैल्यू आएगी तुम्हारे पास ये आएगी under root of G R. ये समझ में आएगा सभी को? ओके। अब इसी तरह से हम ए से सी के ऊपर जा रहे हैं, ए से सी, ए से सी यानी कि डाउनवर्ड मोशन है, तो डाउनवर्ड मोशन में मैं क्या लिख सकता हूं इसको, V C square equal to V A square plus में टू जी आर, और एंगल कितना रोटेट होगा ए से सी में, ए यहां पर है सी यहां पर है, तो एंगल रोटेट इज 180 राइट, तो यहां पर आएगा कॉस 180। तो अपने पास यहां पर वी ए स्क्वायर, तो V C square will be V A square plus में टू जी आर, और यहाँ पर बनेगा माइनस वन जिसकी वजह से प्लस टू बन जाएगा, तो प्लस फोर जी आर कर दो यहाँ पर सीधा फोर जी आर. अब यहाँ पर ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर तुम्हें वीसी की मिनिमम वैल्यू चाहिए, तुम्हें क्या चाहिए, वीसी की अगर तुम्हें मिनिमम वैल्यू चाहिए तो उसके लिए तुम्हें वी ए स्क्वायर की भी मिनिमम वैल्यू पुट करानी पड़ेगी, क्योंकि फोर जी आर तो कांस्टेंट टर्म आ गई यहाँ पर, राइट। तो अगर तुम्हें वीसी मिनिमम चाहिए तो उसके लिए वीए की भी तुम्हें मिनिमम वैल्यू पुट करानी पड़ेगी, और वीए की मिनिमम वैल्यू कितनी है, अंडर रूट जी आर है, तो यहाँ पर पुट कराओगे अंडर रूट जी आर का स्क्वायर, ओके। तो ये बनेगा अपने पास यहाँ से वी सी स्क्वायर की minimum value will be equal to under root G R का स्क्वायर जाएगा जो कि जी आर है प्लस में फोर जी आर. तो अपने पास यहाँ से जो वीसी मिनिमम वैल्यू आएगी, वीसी की जो मिनिमम वैल्यू आएगी ये अपने पास यहाँ से निकल के आएगी फाइव जी आर का अंडर रूट।
<clears throat> क्या ये चीज सबको क्लियर है? ठीक है, तो टॉप मोस्ट पॉइंट के ऊपर और लोवेस्ट पॉइंट के ऊपर तुम्हें मिनिमम वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट पता होनी चाहिए कि मिनिमम वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट क्या है उन पॉइंट्स के ऊपर to complete the vertical circle. तो हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर अंडर रूट जी आर होनी चाहिए, लोएस्ट पॉइंट के ऊपर under root five G R होनी चाहिए। अब जरूरी नहीं है गाइस क्वेश्चन तुम्हारा सिर्फ और सिर्फ vertical circle का ही हो। आगे जैसे ना हम आगे बढ़ेंगे कोर्स के अंदर तो वहां पर हम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम भी कवर करेंगे, राइट। तो आगे क्वेश्चंस तुम्हारे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के साथ इसके साथ लिंक किए जा सकते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम के टाइप बता रहा हूं और इस टाइप की प्रॉब्लम्स को हम आगे कवर करेंगे, ठीक है। टाइप क्या है कि लेट्स अपने पास एक स्ट्रिंग है, ये एक फिक्स पॉइंट है यहाँ पर, ये फिक्स पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पर एक मास है, एक मास यहाँ से आ रहा है, ठीक है। ये वाला मास आया, इसके साथ कोलाइड किया, एंड लेट्स से मैं कह देता हूं कि अब इनका जो कोलिजन है वो परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन है। अब बताओ इस वी नॉट की वैल्यू क्या होनी चाहिए कि तभी इसके साथ कोलाइड कर जाए तो ये एक Vertical Circle बना रहा हो। तो क्वेश्चन इस तरह से आएंगे। तो फिर वहां पर हमें पता होना चाहिए कि इधर हमें कितनी वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट है कंप्लीट Vertical Circle के लिए, कितनी रिक्वायरमेंट है वो under root five G R की, क्योंकि लोएस्ट पॉइंट हो गया ना तुम्हारा Vertical Circle का ये, राइट। तो यहाँ पर वो कंसेप्ट तुम्हारा यूज होगा फिर सीधा सीधा। तो अगर तुम्हें वैल्यूज पता होंगी कि यहाँ पर मिनिमम वेलोसिटी की रिक्वायरमेंट रहेगी under root five G R, तो इसको तुम बड़े आराम से कर सकते हो, जिस कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम अप्लाई करोगे और तुम्हारा क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम ने क्लास इलेवंथ में पढ़ा होता है, जिनको पता है अच्छी बात है कि कैसे अप्लाई करते हैं, जिनको नहीं पता है आगे हम कवर करेंगे कोर्स के अंदर, ठीक है। अभी नहीं कर रहे, कुछ दिनों में कंजर्वेशन लॉ स्टार्ट करेंगे तो वहां पर conservation of momentum, conservation of energy, conservation of angular momentum, सारी चीजों को वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन ये सारी चीजें क्लास इलेवंथ का डिस्कशन है अभी, ठीक है, राइट। और इनफैक्ट इस तरह की प्रॉब्लम भी तुम्हारी जेई एग्जाम में आती है, जो ये प्रॉब्लम मैंने यहाँ पर डिफाइन किया, इस तरह की प्रॉब्लम जेई एग्जाम में भी आ रखी है तुम्हारी, ठीक है। तो ये जेई लेवल की प्रॉब्लम है, ओके,
सर जैम के अंदर भी आता है सर।
राइट, आता है, ठीक है। और मैकेनिक्स में गाइस देखो मैं बार बार कह रहा हूँ कि यहाँ पर सिर्फ प्रॉब्लम को टारगेट मत करना, यहाँ पर कंसेप्ट्स को टारगेट करना है, क्योंकि मैकेनिक्स के क्वेश्चंस काफी स्टूडेंट से नहीं होते हैं क्योंकि वो सारे कंसेप्ट्स के ऊपर ध्यान नहीं देते। अगर तुम सिर्फ ये सोचते रह जाओगे कि जैम में इस टाइप का क्वेश्चन आया है कि नहीं आया, तो फिर नहीं सीख पाओगे चीजों को। क्योंकि मैकेनिक्स बहुत बड़ी चीज है, उसके अंदर तब तक तुम्हें बेसिक नहीं पता होगा। ये प्रॉब्लम क्लास इलेवेंथ की है, तो अगर इसके कंसेप्ट तुम्हें नहीं पता होंगे तो प्रॉब्लम्स को कैसे करोगे, ठीक है। ये बेसिक लेवल की प्रॉब्लम है, एडवांस लेवल में सेंटर ऑफ मास आ जाएगा साथ में, ठीक है, राइट। तो चीजें तब तक सारी एक साथ नहीं पता होंगी, मतलब इंडिविजुअली नहीं पता होंगी, तुमको एक साथ नहीं लेके आ पाओगे, ठीक है, तो पहले तुम्हें बिल्कुल बेसिक लेवल पे चीजों को सीखना पड़ेगा, फिर उनका एडवांस वर्जन करना पड़ेगा। आधे की दिक्कत ये रहती है कि सीधा एडवांस लेवल को सोचते हैं कि हम एडवांस लेवल की प्रॉब्लम्स करेंगे, कैसे हो जाएँगे तब तुमसे बेसिक्स नहीं हो रहे। ठीक है, और ये कोई एक दो बच्चा का काम नहीं होता है, बहुत सारे बच्चे होते हैं ऐसे। इनफैक्ट कुछ बच्चे ऐसे भी हैं, जैसे नेट कोर्स में भी आधे बच्चे ऐसे हैं कि कर रहे हो नेट की प्रिपरेशन, यानी कि जो एमएससी के बाद एग्जाम देते हैं, लेकिन उससे प्रॉब्लम इलेवन ट्वेल्थ की नहीं हो रही। और ये भी नहीं कह रहा कि भाई इलेवन ट्वेल्थ में कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो शायद से हमारे बीएससी में नहीं आते, राइट, पढ़े हमें काफी टाइम हो जाते हैं, या फिर जो बहुत ज्यादा फॉर्मूला बेस्ड होते हैं, राइट। तो मैं उन क्वेश्चंस की बात नहीं कर रहा, मैं बिल्कुल बेसिक लेवल क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ कि जो बेसिक कंसेप्ट होते हैं फिजिक्स के, वो प्रॉब्लम्स भी नहीं हो रही। ठीक है, एटलीस्ट वो तो होना चाहिए ना, राइट। एडवांस तो मैं खुद मना कर रहा हूँ भाई वो बिना प्रैक्टिस के नहीं होगी, लेकिन जो एटलीस्ट बिल्कुल बेसिक प्रॉब्लम होती है, राइट, वो तो आइडिया होना चाहिए ना हमेशा दिमाग में। ठीक है, वो तो तुमसे कोई नींद में उठा के तुमसे पूछा कि तुम फिजिक्स पढ़ रहे हो तो बेसिक का तो तब भी आंसर जाना चाहिए। एडवांस में मानता हूं कि रिवीजन की नीड होती है, राइट, फॉर्मूला रिवीजन की नीड होती है, तभी क्वेश्चंस कर पाओगे, लेकिन बेसिक तुम किसी भी टाइम मुंह उठा के अगर करने जाओगे तो वो हो जानी चाहिए। ठीक है, राइट। तो ये वाली प्रॉब्लम भी है, बेसिक लेवल की प्रॉब्लम थी, बेसिक कंसेप्ट, तो उसके अंदर कुछ एडवांस कंसेप्ट नहीं था। ठीक है, जस्ट कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम ही तो है, अब कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम काफी बेसिक चीज होती है। ओके, तो ये अपने पास है गाइस यहाँ पर क्या, वीसी मिनिमम, और यहाँ पर हमने निकाला था वीए मिनिमम, ये वीए मिनिमम था गाइस यहाँ पर वीए मिनिमम। तो पॉइंट ए के ऊपर मिनिमम स्पीड निकाल ली है, पॉइंट सी के ऊपर मिनिमम स्पीड निकाल ली है, हमने दो निकाल लिए, ठीक है। हो सकता है तुम इसका रट्टा मार लो, ठीक है। अब एग्जाम में आ जाएगा कि ये लेट से पॉइंट तुम्हारे पास एफ है, इस पॉइंट एफ के ऊपर बताओ मिनिमम वेलोसिटी कितनी चाहिए, ठीक है। अब रट्टा तुमने इन दो का मारा है, ठीक है, अब इसका थोड़ी रट्टा मारा है तो इसको कैसे करोगे, ठीक नहीं कर पाओगे, तब तक कंसेप्ट नहीं बताओगे, राइट। तो फिर अगर तुम्हें कंसेप्ट पता है, तुम्हें इक्वेशन पता है कि अगर तुम्हें वीएफ की ऊपर तुम्हें वेलोसिटी डिफाइन करनी है तो वो क्या होगी, वीसी स्क्वायर, नीचे से ऊपर जा रहे हैं ना, सी से एफ, तो नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो बीच में आएगा माइनस टू जी आर, साथ में one minus cosine of angle rotated. कितना एंगल रोटेट हुआ है यहाँ पर, 90 डिग्री, राइट। तो अपने पास यहाँ पर आएगा कोस 90, कोस 90 कितना होता है, जीरो, तो यहाँ पर जाएगा जीरो।
नाइनटी।
तो अपने पास वीसी जो वी एफ स्क्वायर है ये इक्वल होगा तुम्हारा वीसी स्क्वायर माइनस में टू जी आर के, इस तरह से। अब तुम्हें अगर वी एफ की मिनिमम वैल्यू निकालनी है, राइट, वी एफ स्क्वायर की अगर तुम्हें मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो ये क्या होगा, वीसी स्क्वायर की मिनिमम माइनस में टू जी आर, ठीक है। अब वीसी की तुम्हें मिनिमम वैल्यू पता है, ये बैठी इधर, तो फाइव जी आर यहाँ पर पुट करोगे, क्योंकि अंडर फाइव जी आर होती है ना, तो अंडर फाइव जी आर का स्क्वायर करोगे तो फाइव जी आर आएगा, तो फाइव जी आर माइनस में टू जी आर. तो अपने पास यहाँ पर जो वी एफ के ऊपर जो मिनिमम स्पीड आएगी, तो मिनिमम स्पीड की जो रिक्वायरमेंट है वो कितनी है, under root three G R. तो लो भाई ये आ गया इस तरह से, क्या ये चीज समझ पाए हो? तो ये मिनिमम स्पीड की रिक्वायरमेंट है फॉर द vertical circle. क्या ये चीज सबको समझ में आई?
सर वो प्रीवियस स्लाइड पर तो ए पॉइंट में टेंशन मतलब जीरो होगा मिनिमम वेलोसिटी के लिए सारी वेलोसिटी।
हम्म, क्योंकि ये एक्सप्रेशन यहाँ पर था ना m g प्लस टी बनता है, एम जी जीरो हो नहीं सकता, तो अगर तुम्हें वी ए मिनिमम चाहिए उसके लिए तुम्हें टेंशन को जीरो करवाना पड़ेगा, टेंशन नेगेटिव तो हो नहीं सकती ना, तो टेंशन की जो मिनिमम वैल्यू पॉसिबल है वो जीरो है, ठीक है। और जीरो वाला भी यहाँ पर अलाउड केस इस वजह से हुआ था कि जैसे ही इससे नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर जाएगा दोबारा से टेंशन गेन कर लेगा स्ट्रिंग के अंदर, जिसकी वजह से vertical circle motion को कंटिन्यू कर पाएगा, ठीक है। अगर किसी ए पॉइंट के अलावा किसी और पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो हो जाएगी ना, तो वहां पर फिर vertical circle कंप्लीट नहीं हो पाएगा, लेकिन पॉइंट ए के ऊपर अगर जीरो टेंशन है तो भी vertical circle हमारा कंप्लीट हो सकता है, ओके, ठीक है। क्योंकि आफ्टर ऑल जैसे ही वो इस पॉइंट को क्रॉस करेगा, और क्रॉस क्यों करेगा, क्योंकि इसके पास हमें एक ट्रांसवर्स वेलोसिटी है, तो जैसे ही आगे जाएगा आगे तो जा नहीं पाएगा क्योंकि रेडियस कांस्टेंट रहना चाहिए, तो दोबारा से अपने पास टेंशन एक्ट कर जाएगी, जैसे ही उससे मूव आगे करेगा, पॉइंट ए से जैसे ही आगे जाएगा वैसे अपने पास दोबारा से इसके अंदर टेंशन अराइज हो जाएगी, क्योंकि length of the string is constant, okay. क्या चीज समझ पा रहे हो?
यस।
तो ये है गाइस हमारे पास यहाँ पर minimum velocity at different points, और इस फॉर्मूले का यूज करते हुए जो मैंने यहाँ पर जैसे फॉर्मूला यूज किया और एफ पॉइंट के ऊपर निकाला, इसी तरह से तुम किसी भी पॉइंट के ऊपर निकाल सकते हो, क्योंकि एग्जाम में हो सकता है कि भाई अब एंगल लेट से थर्टी डिग्री के ऊपर दे दिया जाए, अब बताओ इस पॉइंट के ऊपर क्या होगा, यहाँ पर एंगल थर्टी है, तो यहाँ पर तो कोई भी एंगल पुट करो उस पॉइंट के ऊपर तुम यहाँ पर मिनिमम स्पीड को निकाल सकते हो यूजिंग द सेम फॉर्मूला। या तुम्हें दो जगह पे होनी चाहिए, एक ये इस पॉइंट की तुम्हें याद होनी चाहिए, एक इस पॉइंट की याद होनी चाहिए। यहाँ पर है अंडर रूट जी आर, यहाँ पर है under root five G R, ये दोनों वैल्यूज तुम्हें पता होनी चाहिए, ठीक है। बाकी किसी और पॉइंट के ऊपर निकालने के लिए बोला जाएगा तो तुम ये वेलोसिटी वाला एक्सप्रेशन यूज करोगे, जैसे मैंने यहाँ पर यूज किया पॉइंट एफ के ऊपर निकालने के लिए, ठीक है। तो इसी तरह से तुम एंगल रोटेट देखोगे कि कितना एंगल की रोटेशन हुई है और आराम से तुम उसको निकाल सकते हो, दैट्स ऑल, ठीक है, नाइस। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इसी कंसेप्ट के ऊपर जो बेस्ड है हमारे, तो देखो क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरह से है, find the velocity of particle particle at point A such that particle is just able to able to reach point B.
तो गाइस हमारे पास प्रॉब्लम कुछ इस तरह से है कि अपने पास यहाँ पर ये फिक्स पॉइंट है, इसके साथ एक स्ट्रिंग यहाँ पर अटैच की गई है, यहाँ पर अपने पास एक मास है, ठीक है, लेट से मास एम है, और यही मेरे पास यहाँ पर है पॉइंट ए, ठीक है, और यहाँ पर है मेरे पास ये पॉइंट बी, ठीक है। तो अब हमें क्या चाहिए कि हम यहाँ पर इसको कितनी वेलोसिटी प्रोवाइड करें, हम इसको यहाँ पर कितनी वेलोसिटी प्रोवाइड करें सच डैट ये पॉइंट बी तक रीच कर जाए। और यहाँ पर जस्ट एबल टू रीच का है मैंने, मतलब कि जस्ट वो यहाँ पर पहुँच करके रुक गया होगा, मतलब कि पॉइंट बी के ऊपर जो स्पीड गिवन है हमें वो जीरो गिवन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जस्ट एबल टू रीच है। यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर मैंने क्या बोला है तुम्हें, जस्ट एबल टू रीच, मतलब उसने बस इतनी ही एनर्जी उसके पास थी कि वो यहाँ तक ही पहुँच पाया, वो इस पॉइंट को क्रॉस नहीं कर पाएगा, ओके, वो जस्ट यहाँ पर पहुँच के रुक जाएगा। तो अपने पास यहाँ पर जो वीबी है वो इक्वल टू क्या है, जीरो है, according to question, according to question. क्या ये चीज समझ में आई, जस्ट एबल टू रीच का मतलब, ठीक है, कि पॉइंट बी के ऊपर जो वो स्पीड पोजेस करेगा वो जस्ट कितनी होगी हमारे पास यहाँ पर, जीरो होगी। और तुम्हें यहाँ पर निकालना है कि पॉइंट ए के ऊपर तुम्हारी स्पीड कितनी है, ठीक है। रिलेशन तुम्हें पता है, अप्लाई करो, काम खत्म करो। ए से बी का मोशन लोगे, ए से बी, तो ए से बी में किस तरह से रिलेशन होता है, V B square is equal to, नीचे से ऊपर जा रहे हैं ना, तो V B square equal to V A square minus में टू जी आर, साथ में वन माइनस में कॉस थीटा आएगा। थीटा यहाँ पर कितना है, 90, क्योंकि after all this angle is 90 degree, right. तो अपने पास यहाँ पर इस तरह से ये चीज आ जाएगी। Okay, so here what we have is, यहाँ पर अपने पास क्या हो जाएगा अभी,
Root two G R.
वीबी की वैल्यू को जीरो पुट करेंगे, यह आएगा वी ए स्क्वायर और यहाँ पर आएगा माइनस टू जी आर. तो वी ए अपने पास यहाँ पर बन गया under root of two G R, इस तरह से ऐसे। अब ऐसे अगर मैं तुम्हें कह दूँ कि इस पॉइंट के ऊपर तुम यहाँ पर टेंशन फाइंड कर दो, इस पॉइंट के ऊपर तुम यहाँ पर टेंशन फाइंड कर दो, क्या कर सकते हो, करना है पर जरा टेंशन फाइंड पॉइंट बी के ऊपर। जरूरी थोड़ी कि तुमसे वेलोसिटी पूछे इस तरह से, मे भी तुमसे पूछ लिया जाए कि इस पॉइंट के ऊपर टेंशन बता दो कितनी है, कितनी होगी टेंशन। सब लोग चैट बॉक्स में आंसर करेंगे, कोई बोलेगा नहीं, ठीक है। चैट बॉक्स में आंसर करना कि कितनी टेंशन होगी पॉइंट बी के ऊपर। करो गाइस आंसर, पॉइंट बी के ऊपर टेंशन हमारे पास यहाँ पर कितनी होनी चाहिए।
दो लोगों ने आंसर किया, दोनों का गलत है। थर्ड स्टूडेंट का ठीक आया आंसर। सोचो ठीक से और बताओ टेंशन पॉइंट बी के ऊपर कितनी होनी चाहिए। मैं तो क्या सब कुछ बताता चल सकता हूँ, लेकिन तुम्हें भी साइड बाय साइड सोचना चाहिए कि क्या चल रहा है प्रॉब्लम के अंदर। सोचो और बताओ, इक्वेशन लिखो, कौन सी इक्वेशन वो तुम खुद से सोचो कि कौन सी इक्वेशन लिखनी चाहिए यहाँ पर। तीन लोगों का सही आंसर आया अभी तक, बाकी लोग देखो कैसे होगा। <clears throat> ये पॉइंट बी के ऊपर रेडियल इक्वेशन लिखना जरा, कैसे डिफाइन करोगे? टेंशन रेडियल इनवर्ड है तो माइनस टी डाला, equal to minus M V square by R, और यहाँ पर वेलोसिटी आएगी पॉइंट बी वाली वेलोसिटी, क्योंकि एम जी तो है वो तो नीचे की तरफ लग रहा है ना यहाँ पर वर्टिकल डायरेक्शन में, कोई कंपोनेंट थोड़ी आएगा इसका रेडियल डायरेक्शन में, राइट। तो वो तो यहाँ पर इसके लिए ट्रांसवर्स डायरेक्शन में लगा हुआ है एम जी पूरा का पूरा, ठीक है। तो अपने पास सिर्फ ये रेडियल इक्वेशन रहेगी यहाँ पर, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर क्योंकि वी भी जीरो है तो अपने पास यहाँ से जो टेंशन आएगी वो जीरो आएगी। तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ तीन स्टूडेंट्स ने इसका करेक्ट आंसर किया था।
तो टी यहाँ पर क्या रहेगा, जीरो रहेगा। अब देखो सब कुछ था, मैंने बता रखा था कि कैसे रेडियल इक्वेशन लिखनी है, तो बस रेडियल इक्वेशन तो लिखनी थी पॉइंट बी के ऊपर, और यहाँ से टेंशन का एक्सप्रेशन आ जाएगा। और लॉजिकली समझो कि टेंशन जीरो क्यों हो रही है, क्योंकि मान लो अगर यहाँ पर टेंशन नॉन जीरो हो रही होती तो टेंशन तब तक जीरो, मतलब तब तक नॉन जीरो, तो सर्कुलर मोशन को कंटिन्यू करवाएगी। अब पार्टिकल यहाँ पर आके रुक जा रहा है, ऊपर नहीं जा पा रहा, राइट। तो इसका मतलब क्या है कि अपने पास यहाँ पर टेंशन जीरो होगी होगी, क्योंकि अगर इसके अंदर टेंशन होती तो वो इसको ऊपर लेके जाता, वो सर्कुलर मोशन को कंटिन्यू करवाता। टेंशन जीरो हो गई मतलब वो सर्कुलर मोशन को रुकवा रहा है, आगे वो एबल नहीं है करवाने के, राइट। तो इस पॉइंट के ऊपर यहाँ पर क्योंकि वेलोसिटी जीरो हो गई थी तो उसी की वजह से यहाँ पर टेंशन भी क्या हो गई थी, जीरो हो गई थी इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर, सिंपल इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग। लेकिन इसका मतलब तुम ये मत समझ लेना कि हर पॉइंट, मतलब जैसे मान लो कि अगर इस पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी जीरो हो रही होती तो यहाँ पर भी टेंशन जीरो हो जाती, इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है। ये सिर्फ इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर ऐसा हो रहा है कि क्योंकि वर्टिकल कंपोनेंट जो एमजी था, जो एमजी था वो यहाँ पर वर्टिकल डायरेक्शन में था, ठीक है, तो वेलोसिटी के जीरो हो जाने से ही अपने पास यहाँ पर टेंशन जीरो हो गई। लेकिन अगर मैं किसी और पॉइंट के ऊपर बोलता, लेट से मैंने बोल दिया होता कि यहाँ पर आकर के इसकी स्पीड जीरो हो जा रही है, <clears throat> ठीक है, यहाँ पर आकर के क्या हो जा रही है, इसकी स्पीड जीरो हो जा रही है, ठीक है, तो जरूरी नहीं कि यहाँ पर टेंशन जीरो हो रही हो, क्योंकि आफ्टर ऑल यहाँ पर एक एमजी का सम कंपोनेंट होगा, तो वेलोसिटी चाहे से जीरो हो जाए, लेकिन there will be some value of tension here, ठीक है। मैं दिखा भी देता हूँ कि किस तरह से यहाँ पर रहेगा। तो चीजों को कंप्लीट समझना जरूरी है, आधे अधूरी चीजों का रट्टा मारोगे तो गलती होंगे क्वेश्चंस भाई, उस केस में मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि तुम आधे अधूरे कंसेप्ट के साथ रट्टा मार रहे हो, ठीक है। तो चीजों को तुम्हें समझना है, रट्टा मारने से कुछ नहीं होने वाला। तो इस केस में पॉइंट बी के ऊपर टेंशन जीरो है, लेकिन अगर मैं तुम्हें इस तरह से बोल दूं, क्वेश्चन तुम्हारे पास है नेक्स्ट कि तुम्हारे पास ये पॉइंट ओ है, ठीक है, इस बार तुम्हारे पास यहां पर आकर के ये पॉइंट सी है तुम्हारे पास, लेट से यहां पर तुम्हारे पास वेलोसिटी जीरो है, ठीक है, एंड लेट से अपने पास जो ये वाला एंगल है, ये वाला जो एंगल है, राइट, लेट से तुम्हारे पास मैंने कह दिया इसको अल्फा, इसको मैंने क्या कह दिया तुम्हारे लिए, अल्फा कह दिया, ठीक है। तो मेरे को बताओ कि यहाँ पर टेंशन कितनी होगी इस पॉइंट सी के लिए ऊपर, ठीक है। ये तुम्हारे पास यहाँ पर पॉइंट ए था, ठीक है, ये तुम्हारे पास यहाँ पर पॉइंट ए था इस तरह से, ठीक है। तुमने यहाँ पर इसको सम वेलोसिटी दी, ठीक है, तुमने यहाँ पर इसको सम वेलोसिटी दी, राइट, और यहाँ पर पॉइंट सी के ऊपर जा रही है तुम्हारे पास यहाँ पर क्या, वेलोसिटी जीरो, ठीक है। तो तुम्हें फाइंड करना है, या लेट्स से कि तुम्हें ना अल्फा नहीं दे रखा क्वेश्चन के अंदर, छोड़ दो क्या एंगल तुम्हें दे रखा है, तुम्हें जस्ट मान लो कितना दे रखा है, under root three R G, ये तुम्हें यहाँ पर दे दिया कि इधर जो वेलोसिटी है under root three R G है, ओके। तो तुम्हें दो चीजें फाइंड करनी है, फाइंड एंगल अल्फा कह लो, फाइंड एंगल अल्फा कि एंगल अल्फा तुम्हारे पास कितना है, एक चीज तुम्हें ये फाइंड करनी है, और दूसरी चीज तुम्हें फाइंड करनी है यहाँ पर टेंशन एट डेट इंस्टेंट, तो दो चीजें हमें फाइंड करनी है। एक तो हमें यहाँ पर तब पॉइंट सी के ऊपर वो रीच कर चुका है जहां पर वेलोसिटी इसकी जीरो है, ठीक है, वहां पर हमें टेंशन फाइंड करनी है और ये एंगल रोटेटेड फाइंड करना है कि एंगल रोटेशन कितना हुआ होगा। ये दो चीजें हमें फाइंड करनी है। ओके, तो इन दो चीजों को अभी हम यहाँ पर फाइंड करने वाले हैं, देखने वाले हैं कि क्या कुछ होने वाला है। ओके, तो आओ देखते हैं कि क्या कुछ होगा यहाँ पर इस केस में। ठीक है भाई, तो देखो ये वाला केस पॉसिबल भी होगा क्या? ये वाला केस पॉसिबल ही नहीं होगा आई गेस। ये आई गेस वेलोसिटी जीरो होने से पहले टेंशन ही जीरो हो जाएगी, और अगर टेंशन जीरो हो जाएगी तो बस देखते हैं कैलकुलेशंस करके, कैलकुलेशन से कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि अगर लेट से ये केस नहीं बन रहा होगा तो मैथमेटिकली कुछ ना कुछ वॉयलेट हो रहा होगा। ठीक है, तो मैथमेटिक्स में पता चल जाएगा कि ये वाला केस पॉसिबल ही नहीं है, राइट, क्योंकि मेरे को फील हो रहा है कि शायद से ये वाला केस बन ही नहीं पाएगा, क्योंकि वेलोसिटी के जीरो होने से पहले स्ट्रिंग के अंदर टेंशन जीरो हो जाएगी, और तब भी तुम्हारी टेंशन जीरो हुई तो अपने पास फिर आगे तुम्हारे vertical circle वाली इक्वेशन से एप्लीकेबल नहीं रहेंगी, क्योंकि आगे तो फिर वो प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहा है ना। समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ तुम्हें? ठीक है, तो एक बार देखते हैं कि क्या ये केस सच में पॉसिबल है भी क्या। पहले पहले तो उस चीज को हम यहाँ पर कंफर्म करते हैं। तो देखो कैसे इसको कंफर्म किया जा सकता है। तो हम ए से सी जा रहे हैं, राइट, तो ए से सी अगर हम जाएंगे तो अपने पास यहाँ पर क्या आएगा, V C square equal to V A square आएगा, साथ ही माइनस में two G R one minus cos theta आएगा इस तरह से, मतलब एंगल वो अल्फा बोला है तो इसको अल्फा डिफाइन कर लो इस तरह से। ठीक है, तो अभी अपने पास यहाँ पर क्या है कि वीसी की जो वैल्यू दे रखी है वो ये है, तो अपने पास यहाँ पर आएगा थ्री आर जी इस तरह से equal to V A square. अब वी ए, एक मिनट सॉरी, वी सी अपने पास जीरो है और वी ए अपने पास थ्री आर जी आएगा इस तरह से, एंड माइनस में अपने पास यहाँ पर टू आर जी आएगा और कोस अल्फा में यहाँ पर निकालना है, राइट, तो अपने पास यहाँ पर प्लस में two R G cos alpha आएगा इस तरह से। अगर ये इक्वेशन जो मैंने यहाँ पर प्रॉब्लम डिफाइन की है अगर ये गलत है तो यहीं पे हमें पता चल जाएगा मैथमेटिकली इनकरेक्ट चीजें हैं, अभी हमें दिख जाएगा अगर ऐसा सच में है तो, जो मेरे को लग रहा है कि होगा कि कुछ ना कुछ तो गलत आएगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर क्या आएगा, इधर बनाइए आर जी, क्या बनाइए आर जी बनाए इधर, ठीक है, और इधर अपने पास यहाँ पर कितना बन रहा है, minus two G cos alpha. ठीक है, तो जी से जी अपने पास यहाँ पर कट जाएगा, राइट, और यहाँ पर भी कैसे आर भी आएगा ना साथ में, यहाँ पर इस तरह से आएगा। तो अपने पास यहाँ पर जो अल्फा की वैल्यू है, जो अल्फा कोस अल्फा की जो वैल्यू है ये आ रहा है माइनस हाफ, तो कोस अल्फा इक्वल टू क्या आ रहा है, माइनस हाफ आ रहा है। तो alpha will be equal to cos inverse of half. तो ये वैल्यू कब होती है, cos alpha of minus half है, ठीक है, cos alpha of minus half. तो माइनस हाफ कब होती है अपने पास, 90 के ऊपर जीरो होता है ना अपने पास, तो ये 120 के ऊपर होती है, ठीक है। तो ये अल्फा इक्वल टू 120 डिग्री, तो अल्फा इक्वल टू 120 डिग्री अपने पास है। तो यानी कि जो एंगल रोटेशन यहाँ पर हुई होगी ये 120 डिग्री की हमारे पास यहाँ पर हुई होगी, ठीक है। तो ये अपने पास है यहाँ पर वेलोसिटी जीरो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, ठीक है। तो अल्फा इक्वल टू यहाँ पर 120 हमारे पास निकल करके आ गया है, ओके। अब एक बार यहाँ पर रेडियल इक्वेशन देखते हैं, रेडियल इक्वेशन हमें यहाँ पर क्या कह रही है इस क्वेश्चन के अंदर। हम इसी तरह से हम क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर इंस्टेंट के ऊपर रेडियल इक्वेशन को हम डिफाइन करवाएंगे एंड समझेंगे कि वो हमें क्या कह रही है, ओके। तो नोट करो इसको फटाफट से और फिर डिस्कस करते हैं रेडियल इक्वेशन को। तो अब देखो गाइस आगे की बात करते हैं रेडियल इक्वेशन। तो रेडियल इक्वेशन गाइस हमारे पास यहाँ पर किस तरह से होगी, अगर रेडियल इक्वेशन की हम यहाँ पर बात करते हैं, रेडियल इक्वेशन गाइस हमें कहेगी, क्या कहेगी radial equation? Radial equation guys हमें यहाँ पर कहेगी कि हमारे पास यहाँ पर जो टेंशन है वो लगेगी रेडियली इनवर्ड इस तरह से, राइट, और जो एमजी है वो लगेगा इस तरह से ऐसे। तो ये हमें कहेगी रेडियल इक्वेशन। अब यहाँ पर एंगल ये 120 आया था अल्फा, तो अगर ये 120 आया था तो क्या ये वाला एंगल 30 डिग्री होगा, क्योंकि नीचे 90 डिग्री एंगल है तो 90 प्लस 30 इज 120, ओके। तो अल्फा क्योंकि 120 था तो ऊपर वाला एंगल यहाँ पर आया 30 डिग्री, करेक्ट। तो ये आया हमारे पास यहाँ पर कितना, 30 डिग्री। तो अब हमें यहाँ पर देखना है कि एमजी हमारे पास यहाँ पर एमजी का कितना कंपोनेंट यहाँ पर रेडियल डायरेक्शन में जाएगा। तो ये वाला एंगल अगर 30 डिग्री है तो यहाँ पर ये वाला एंगल 30 डिग्री हो जाएगा। तो अपने पास यहाँ पर mg sin थीटा जो है वो रेडियली इनवर्ट चला जाएगा, यहाँ पर mg sin 30 या mg cos, uh, cos 60 कह लो, एक ही बात है, राइट, जैसे तुम्हें डालना है वैसे तुम डाल सकते हो। तो अपने पास यहाँ पर आएगा T plus mg cos 60, T plus mg cos 60, ये दोनों ही फोर्सेस रेडियली इनवर्ड है, ठीक है। ये दोनों ही फोर्सेस हमारे पास क्या है, रेडियली इनवर्ड है। T plus M G cos 60 आया और इक्वल टू आएगा M V square by R के, और यहाँ पर जो वेलोसिटी आएगी वो पॉइंट सी की वेलोसिटी आएगी।
और पॉइंट सी के ऊपर वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, तो इक्वल टू जीरो आ गया, ठीक है। तो टेंशन यहाँ से कितनी आई, टेंशन यहाँ से कितनी आई, अपने पास आई minus M G cos sixty, ठीक है। और मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि टेंशन नेगेटिव नहीं हो सकती, इसके अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ आएगी, तो यहाँ पर आ गया मैथमेटिकली इनकरेक्टनेस, ठीक है। मैं कह रहा था ना कि शायद से वाला केस बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो टेंशन आई है वो नेगेटिव आ गई है, राइट। तो अपने पास यहाँ पर minus under two three by two M G, तो यानी कि हमने यहाँ पर जो प्रॉब्लम की है इसके अंदर कहीं ना कहीं तो गड़बड़ है, ठीक है। क्योंकि एक्चुअल में गाइस यहाँ पर हो ऐसा रहा होगा कि ना अपने पास एक पर्टिकुलर पॉइंट पहले ही आ जाएगा टेंशन का। मैं एंगल भी निकाल निकाल देता हूँ कि किस एंगल के ऊपर ऐसा हो रहा होगा, मैं अभी सोल्व कर देता हूँ प्रॉब्लम भी कि सेम वेलोसिटी मैं लूंगा और मैं तुम्हें बताऊंगा कि किस एंगल के ऊपर ही टेंशन अपने पास जीरो हो जाएगी, और उस टेंशन के बाद जिस पॉइंट के ऊपर तुम्हारी टेंशन जीरो होगी उसके आगे फिर वो प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा, ना कि तुम्हारा Vertical Circle Motion. तो उसकी वजह से उस पॉइंट के बाद से ये वाली जो इक्वेशन है ना वैलिड नहीं रहेगी, और इसी वजह से अपने पास यहाँ पर जो इसके ऊपर है ना टेंशन नेगेटिव आ रही है, और टेंशन नेगेटिव हो नहीं सकती, ठीक है। टेंशन नेगेटिव अपने पास यहाँ पर हो नहीं सकती है, राइट। तो इसी वजह से यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ अपने पास यहाँ पर है, क्योंकि आफ्टर हमने इसकी डायरेक्शन सही से ली है, पार्टिकल के ऊपर तो टेंशन इसी तरफ से एक्ट करेगी ना, राइट। तो डायरेक्शन ने यहाँ पर सही से लिया है, तो ये तो है नहीं कि भैया डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी टेंशन की, वो केस तो पॉसिबल नहीं हो सकता, राइट। टेंशन तो रेडियली इनवर्ड ही एक्ट करेगी, तो नेगेटिव आने का यहाँ पर कोई सेंस नहीं है। तो इसी वजह से यहाँ पर मैथमेटिकली यहाँ पर क्या हो रही है, चीजें सपोर्ट नहीं हो रही है, तो यानी कि इसके अंदर कहीं ना कहीं तो गड़बड़ है। और अभी मैं तुम्हें दिखा भी देता हूँ कि गड़बड़ कहाँ पर है। गड़बड़ वही है कि इस इंस्टेंट आने से पहले, ये एंगल 30 डिग्री रोटेट होने से पहले ही अपने पास क्या हो जा रही है, इसके अंदर टेंशन जीरो हो जा रही है। एंगल 30 डिग्री रोटेट होने से पहले इसके अंदर क्या हो जा रही है, टेंशन जीरो जा रही है, और उसके आगे फिर प्रोजेक्टाइल मोशन कंटिन्यू होगा, ना कि तुम्हारा Vertical Circle. ये प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन के अंदर जो मैंने यहाँ पर फ्रेम किया था, ठीक है। फ्रेम करते टाइम मेरे दिमाग में वो केस नहीं आया, लेकिन तब मैंने ये फर्स्ट इक्वेशन लिखी थी तो मेरे दिमाग में स्ट्राइक कर दिया था कि यहाँ पर एक गलत हो गया क्वेश्चन डिफाइन करा। मैंने इसलिए पहले बोल दिया था कि शायद से यहाँ पर ये डिफाइन नहीं होगी हमारी प्रॉब्लम, ओके। तो अपने पास यहाँ पर मैथमेटिकली इनकरेक्ट है ये, ठीक है। तो प्रॉब्लम हैव सम, तो ये प्रॉब्लम हमारे पास क्या थी, गलत थी। तो अभी हम यहाँ पर बात करते हैं सही क्या है, ठीक है, कि ऐसा हो क्यों रहा है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर उसको देखते हैं, ठीक है। तो प्रॉब्लम देखो, वैसे प्रॉब्लम देखा जाए काइंड ऑफ कंप्लीटली इनकरेक्ट नहीं कह सकते हो, मतलब प्रॉब्लम तो स्टार्टिंग में तो सही डिफाइन है, लेकिन बात यह कि जो केस बन रहा है ना अपने पास, टेंशन वो पहले जीरो हो जा रही है। तो यहाँ पर लिख लो इस चीज को कि जो इक्वेशन है ना तुम्हारे पास वेलोसिटी वाली, velocity equation is not applicable here. Velocity of मतलब equation of velocity, equation of velocity is not applicable here because tension becomes zero, Becomes zero before velocity goes to zero, before velocity goes to zero, मतलब वेलोसिटी जीरो जाने से पहले ही तुम्हारी टेंशन जीरो हो गई है, due to which particle will not able to, due to which particle, due to which particle will not able to, will not able to, will not able to complete the vertical circle. तो vertical circle वो हमारा कंप्लीट नहीं कर पाएगा और उसी की वजह से हम यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि टेंशन अपने पास जीरो हो जा रही है पहले। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि इस केस में टेंशन पहले जीरो हो जा रही है और मैं इसको दिखा भी दूंगा अभी कि टेंशन जीरो किस एंगल के ऊपर हो रही है, और मैं तुम्हें दिखा दूंगा कि वो 120 डिग्री से छोटा एंगल होगा, ठीक है, क्योंकि अभी हमने इस केस में 120 निकाला था ना, ये वाला, ये 120 निकाला था, और मैं तुम्हें दिखा दूंगा कि एट एंगल लेस देन 120 डिग्री हमारे पास यहाँ पर जो टेंशन है वो पहले जीरो हो चुकी है, तो उसके आगे फिर हम यहाँ पर ये वाली इक्वेशन यूज नहीं कर पाएंगे उस एंगल के बाद, राइट। तो यहाँ पर इसके अंदर ये गड़बड़ थी। इतना समझ में आया क्या? कंसेप्ट क्लियर हुआ इस क्वेश्चन से? और ज्यादा क्या इतनी चीजें समझ में आई है? फिर मैं टेंशन के लिए कैलकुलेशन स्टार्ट करना करता हूं कि टेंशन हमारी जीरो किस एंगल के ऊपर हो रही है, लेकिन उससे पहले यहां तक कोई डाउट है क्या किसी को?
सर
यस,
सर अल्फा 120 है, ये सही है कि नहीं?
ये गलत है ना यहाँ पर, मैंने तुम्हें कहा ना कि ये वाली जो इक्वेशन है यही वैलिड नहीं रहेगी यहाँ पर, क्योंकि तुम्हारे पास जो ये 120 डिग्री जो तुमने निकाला ना एंगल, इससे पहले ही तुम्हारे पास टेंशन जीरो हो जाएगी, समझ पा रहे हो? और फिर ये प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा, तो ये इक्वेशन यहाँ पर नॉट वैलिड है, समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूं तुम्हें?
Yes yes sir.
ठीक है, तो जिस पॉइंट के ऊपर टेंशन जीरो हुई है वहां तक ये इक्वेशन वैलिड है, उस पॉइंट तक कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन उससे नेक्स्ट इंस्टेंट के ऊपर जैसे तुम्हारे पास स्ट्रिंग के अंदर टेंशन जीरो हुई उसके बाद से ये वाली इक्वेशन वैलिड नहीं है। क्या चीज समझ में आई अभी? कि तो Vertical Circle ही नहीं हो रहा तो ये इक्वेशन कहां से वैलिड हो जाएगी, क्योंकि इक्वेशन तो Vertical Circle की नहीं है, राइट, आगे तो प्रोजेक्टाइल मोशन होगा, ठीक है, तो इसी की वजह से ये वाली इक्वेशन यहाँ पर हमारी वैलिड नहीं रहेगी, इसी वजह से यहाँ पर जो अल्फा ये 120 डिग्री नहीं आएगा, ठीक है, ये कैलकुलेशन हमारी गलत है फिर। ओके, तो अभी बात करते हैं कि एंगल 120 डिग्री से छोटा कैसे आ रहा है।
सर
हाँ बोलो।
सर आपको कैसे पता लगा कि मतलब टेंशन जीरो हो गई पहले से?
एक्सपीरियंस, ठीक है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो एक्सपीरियंस आता है, तो वहां से मेरे को पता चल गया था। अभी मैं दिखा देता हूँ कैलकुलेशन से भी, ठीक है। तो अभी तुम सीख रहे हो, कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे तुम्हारा एक्सपीरियंस डेवलप होगा, तभी तो प्रॉब्लम्स प्रैक्टिस करना जरूरी है एक्सपीरियंस के लिए, ठीक है। तो कंसेप्ट तो सबको पता होते हैं बेसिक, तुम एक फॉर्मूला शीट ले लो उसके अंदर कंसेप्ट लिखे होंगे, लेकिन उन कंसेप्ट से तुम प्रॉब्लम तो सोल्व नहीं कर पाओगे ना एक बार में, कहाँ से आएंगे वो चीजें, तब एक्सपीरियंस गेन करोगे, प्रॉब्लम्स को ज्यादा सोल्व करोगे ज्यादा एक्सपीरियंस आएगा, फिर तुम प्रॉब्लम को सिर्फ रीड करके बता सकते हो कि क्या हो रहा होगा क्या नहीं हो रहा होगा, ठीक है। तो मेरे को भी बस उसी एक्सपीरियंस से पता चला कि इसके अंदर ये हो रहा होगा, कि कहीं ना कहीं तो मैथमेटिकली इनकरेक्ट चीजें जाएंगी, ठीक है। तो ये मेरे को पता चला था। तुम्हारे सामने मैंने प्रॉब्लम को डिजाइन किया था, डिजाइन करते हुए मेरे दिमाग में बात नहीं आई, लेकिन तब मैंने सॉल्यूशन का फर्स्ट स्टेप लिखा तभी मेरे दिमाग में स्ट्राइक कर गया कि यहाँ पर कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, ठीक है। तो वो चीज एक्सपीरियंस से आई थी। ओके, तो बात करते हैं कि किस एंगल के ऊपर टेंशन जीरो होने वाली है, सही है, ठीक है। Now we are finding, finding angle at which, angle at which tension becomes zero, ठीक है। तो सेम प्रॉब्लम है, राइट, सेम वेलोसिटी के साथ लॉन्च करेंगे पार्टिकल को और जस्ट हम वो एंगल फाइंड करेंगे कि किस एंगल के ऊपर हमारी टेंशन जीरो हो जा रही है। यहां से इसको हमने वेलोसिटी दी थ्री आर जी इस तरह से, ठीक है, और यहाँ पर हमें क्या करना है, टेंशन को जीरो कर देना है। तो ये मैं एंगल निकालना चाहता हूँ, ठीक है। ये एंगल लेट से मैंने बीटा कह दिया, तो मैं इस बीटा एंगल को फाइंड करना चाहूंगा कि किस एंगल के ऊपर अपने पास यहाँ पर ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये लेट से अपने पास यहाँ पर इंस्टेंट है, लेट से मैंने कह दिया इसको, क्या कहूँ इसको, मैंने लेट से इसको कह दिया, मैंने लेट से डी कह दिया, ठीक है, उसको डी कह दिया, ये पॉइंट ए है, ठीक है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट डी है, और एंगल मैंने यहाँ पर लिया बीटा, ओके। तो आप फिर शुरू करते हैं, देखते हैं कि किस एंगल के ऊपर अपने पास यहाँ पर टेंशन जीरो होगी, ठीक है। तो यहाँ पर रेडियल इक्वेशन लिखते हैं पहले, ठीक है। रेडियल इक्वेशन कैसे लिखते हैं किसी भी इंस्टेंट के ऊपर? अगर लेट से मैं कहता हूं तुम्हें कि ये अपने पास यहाँ पर एम जी वेट है, ये वाला, ठीक है, और गाइस बीटा को भी एक काम करते हैं, बीटा को ना 90 प्लस थीटा कर लेते हैं। ये वाला एंगल मैंने यहाँ पर थीटा बोल दिया, तो 90 प्लस थीटा, ठीक है। तो beta equal to pi by two plus theta, ठीक है, क्योंकि इस इससे ना कैलकुलेशन करना इजी हो जाएगा हमारे लिए। तो अगर ये वाला एंगल थीटा है तो क्या यहाँ पर ये वाला एंगल थीटा आ जाएगा, राइट। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पर चीजें हो रही होंगी, राइट। तो अपने पास यहाँ पर अगर तुम देखोगे रेडियल डायरेक्शन में अपने पास अगर एक किसी जनरल पॉइंट के ऊपर हम देखें तो एम जी साइन थीटा भी रेडियली इनवर्ड एक्ट करेगी, टेंशन भी हमारे पास रेडियल इनवर्ड एक्ट करेगी, और हमारे पास यहाँ पर क्या होगा फिर M V square by R के इक्वल वो हो रहा होगा। तो अभी टेंशन को हमें जीरो करना है, हमें वही वाला पॉइंट फाइंड करना है ना जहां पर टेंशन जीरो है, तो टेंशन को कर दिया मैंने जीरो, तो अपने पास इक्वेशन बनी M G sine theta equal to M V square by R. तो अपने पास एम से एम कट गया और अपने पास यहाँ पर इक्वेशन क्या आई, अपने पास इक्वेशन आई G sine theta equal to V square by R.
G sine theta is equal to V square divide by R. ये हमारे पास यहाँ पर इक्वेशन निकल के आई इधर से, रेडियल इक्वेशन। ये क्या लिखी हमने यहाँ पर, रेडियल इक्वेशन लिख दी है। इतना समझ में आया है सभी को रेडियल इक्वेशन के बारे में? ठीक है, तो ये हमारे पास यहाँ पर रेडियल इक्वेशन हो चुकी है इस तरह से। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमारा टारगेट है ये एंगल फाइंड करना, हमारा टारगेट है ये एंगल फाइंड करना। अब एक बात बताओ, क्या इस पॉइंट के ऊपर जो वेलोसिटी है क्या तुम ये फाइंड कर सकते हो? इस पॉइंट के ऊपर जो वेलोसिटी लेट से मैं कह देता हूँ वीडी है वो, तो यहाँ पर वीडी है इस तरह से। इस पॉइंट के ऊपर वेलोसिटी मैंने क्या दी पार्टिकल की, लेट से अपने पास यहाँ पर क्या है वीडी है, ये वीडी स्पीड है, तो यहाँ पर वीडी स्क्वायर बाय आर आएगा। एग्री कर रहे हो इस बात से? अब मैं क्या यहाँ पर वेलोसिटी वाले रिलेशन से यहां से यहां तक अप्लाई करके क्या मैं वीडी निकाल सकता हूं? तो वीडी क्या होगा, VD square is equal to V A square. हम ए से डी जा रहे हैं गाइस, ए से डी, तो ए से डी तब हम जाएंगे तो VD square equal to V A square minus में टू जी आर, क्योंकि नीचे से ऊपर जा रहे हैं ना, तो माइनस टू जी आर वाली फॉर्म आएगी, minus two G R one minus में cosine of the angle rotated, तो एंगल रोटेटेड कितना है बीटा, तो इस तरह से आएगा। अब यहाँ पर वैल्यूज को पुट कर लो, जैसे बीटा क्या है तो हमारे पास pi by two plus theta है, तो उसको यहाँ पर पुट कर लो, ठीक है, राइट। तो बीटा को पुट करेंगे यहाँ पर कितना, pi by two plus theta. V A की वैल्यू हमें पता ही है under root three R G, right. तो यहाँ पर पुट करेंगे तो वी डी स्क्वायर अपने पास आएगा थ्री आर जी माइनस में टू जी आर साथ में वन माइनस में cosine pi by two plus beta, pi by two plus theta, sorry है, cosine pi by two plus theta कितना होता है बताओ जरा। <clears throat> Cosine pi by two plus theta किसके इक्वल होगा ये?
Sine theta. Sine theta. Minus theta.
खाली साइन थीटा होगा कुछ और होगा?
Minus.
माइनस साइन थीटा होगा, ठीक है, क्योंकि अपने पास कोसाइन जो होता है सेकंड क्वाड्रेंट में वो नेगेटिव होता है और साइन पॉजिटिव होता है, तो उस चीज को बैलेंस करने के लिए हमें यहाँ पे एक आगे नेगेटिव साइन और लगाना पड़ेगा साइन के आगे, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर बनेगा क्या, V D square equal to three R G minus में अपने पास टू जी आर है, साथ में वन माइनस में माइनस साइन थीटा आएगा इस तरह से, ठीक है। तो cos pi by two plus theta को लिखेंगे माइनस साइन थीटा, ओके। तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास ये वाली फॉर्म आ जाएगी। तो अब यहाँ पर V D square equal to three R G आएगा, माइनस टू जी आर अलग कर लो और साथ में माइनस माइनस प्लस होगा और फिर यहाँ पे माइनस तो minus two G R sine theta आएगा इस तरह से। इनको करवाएंगे तो जस्ट यहाँ से जी आर आएगा, तो V D square will be, कुछ फायदा हो रहा है क्या? सिंपल तो बन रहा है, जस्ट जी आर को कॉमन ले लो यहाँ से, तो जी आर को यहाँ पर कैसे एक दो स्टेप में कर लेते हैं, यहाँ से जी आर आया और फिर यहाँ से minus two G R sine theta आएगा। अब जी आर को यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, तो जी आर को कॉमन लिया अपने पास है वन माइनस में टू साइन थीटा इस तरह से ऐसे, ठीक है। तो जी आर वन माइनस में साइन टू साइन थीटा इस तरह से आ जाएगा वी डी स्क्वायर। अब इस वी डी स्क्वायर को हम पुट करवा लेंगे इस फर्स्ट इक्वेशन में, जो ये वाली इक्वेशन थी ना, यहाँ पर पुट करवा लो वी डी स्क्वायर को, ठीक है। और यहाँ से फिर थीटा निकालेंगे, क्योंकि कंप्लीट इक्वेशन तुम्हारी थीटा के ऊपर डिपेंड कर जाएगी ना, राइट। पूरी की पूरी इक्वेशन तो हमारे पास थीटा के ऊपर डिपेंड कर जाएगी, तो यहाँ से हम आराम से निकाल पाएंगे फिर। तो देखो इसको इक्वेशन नंबर वन मार्क कर रहा हूँ और इक्वेशन नंबर वन के अंदर पुट करवा दे रहा हूँ। Put it in equation one, put it in equation one. तो इक्वेशन वन के अंदर इसको पुट करेंगे तो अपने पास आएगा G sine theta is equal to V D square था, V D square divide by R, तो अपने पास आएगा यहाँ पर जी आर वन माइनस में two sine theta and divide by R, तो आर से तो आर कट गया, जी से जी भी कट जाएगा, तो अपने पास आएगा sine theta is equal to sine theta is equal to क्या आएगा, वन माइनस में टू साइन थीटा, राइट, यही आएगा क्या? साइन थीटा कितना आ जाएगा यहाँ से, वन बाई थ्री।
One by three
एक बार थीटा की वैल्यू निकालना एक बार, यहाँ पर कितनी आई, sine inverse one by three, calculator का यूज करो, sine inverse one by three निकालो कितना आ रहा है, देखना है थर्टी से कम आ रहा होगा। Sine inverse one by three तो अपने पास आ रहा है नाइनटीन पॉइंट फोर सेवन।
nineteen point
तो क्या समझ में आया कि वेलोसिटी के जीरो होने से पहले ही हमारी जो टेंशन है स्ट्रिंग की वो जीरो हो गई, और उसके आगे हमारे पास वो Vertical Circle एग्जीक्यूट हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि Vertical Circle होने के लिए उसके अंदर टेंशन का नॉन जीरो होना जरूरी था, क्योंकि टेंशन ही वो फोर्स है जो इसको इन्फ्लुएंस कर रही है कि तू सर्कुलर मोशन में मूव कर, ठीक है। टेंशन ही यहाँ पर वो फोर्स है जो इसको इन्फ्लुएंस कर रही है सर्कुलर मोशन में जाने के लिए, और अगर टेंशन ही जीरो हो जा रही है तो फिर यहाँ पर तुम्हारे पास ये Vertical Circle नहीं बना पाएगा, ठीक है। तो Vertical Circle तुम्हारे पास आगे नहीं बना पाएगा इस एंगल के बाद। तो इस एंगल के बाद से तुम अप्लाई कर ही नहीं पाओगे वो वाली इक्वेशन को। समझ पा रहे हो ये चीज? क्या इसके अंदर किसी को कोई डाउट है अभी?
समझ में आ गया इतना?
सर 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 एक बार और बता दीजिए, मेरा कट गया था मतलब।
देखो मैंने तुम्हें यहाँ पर ये बोला कि जैसे हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि हमारे पास जो इधर टेंशन आई थी वो नेगेटिव थी, राइट। इधर जो हमने फिलहाल जो हमने क्वेश्चन स्टार्ट किया था पहले करना, वहां पर हमने देखा था कि टेंशन नेगेटिव आई थी और टेंशन नेगेटिव आने का कोई सेंस नहीं था। और फिर मैंने वहां पर तुम्हें कहा था कि ये यहाँ पर इस वजह से मैथमेटिकली इनकरेक्ट रिजल्ट आ रहा है क्योंकि हमारे पास जो टेंशन है ना वो पहले ही जीरो हो जाएगी वेलोसिटी के जीरो होने से पहले, और तब टेंशन तुम्हारे पास पहले जीरो हो रही है, उसका मतलब ये है कि तुम्हारे पास जो पार्टिकल है वो सर्कुलर मोशन कंप्लीट कर ही नहीं रहा है, ठीक है, सर्कल में वो मूव करेगा ही नहीं, तो वो एंगल रोटेट कर चुका होगा थीटा 19.47, यानी कि बीटा की जो वैल्यू आएगी तुम्हारे पास इसके अंदर 90 ऐड कर दो, ठीक है, तो यानी कि 109, तो जो बीटा तुम्हारे पास आएगा वो आया 109.4, 109.47, वो इतना आया है। तो क्योंकि बीटा तुम्हारे पास इतना आ गया है जो कि हमारे पास लेस देन अल्फा आया था, हमने अल्फा 120 निकाला था ना, तो लेस देन अल्फा है, राइट। तो अपने पास ये Vertical Circle वाले पाथ को ट्रेस कर ही नहीं रहा है, इस एंगल के बाद से Vertical Circle नहीं करेगा, इसके आगे वो प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा। कि तब हमने पार्टिकल को यहां से लॉन्च किया था under root three G R के साथ, पार्टिकल ने ये एंगल बनाया यहाँ पर, ठीक है, ये वाला एंगल तुम्हारे पास बना 109.47। अब इसके आगे Vertical Circle नहीं करेगा ये, इसके आगे Vertical Circle नहीं करेगा, इसके आगे करेगा प्रोजेक्टाइल मोशन, ये इसके बाद से यहां से ऐसे गिरेगा, ठीक है, ये प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा अब यहां से, ठीक है। तो after this instant, after this instant particle will follow projectile motion, projectile motion, ठीक है। तो पार्टिकल आगे प्रोजेक्टाइल मोशन फॉलो करेगा, ना कि Vertical Circle. और इसी वजह से जो हमने पहले अल्फा 120 डिग्री फाइंड किया था वो हमारे पास एक गलत चीज हो जाती है इसी की वजह से, क्योंकि हमारे पास पहली टेंशन जीरो होगी और पार्टिकल आगे Vertical Circle कर ही नहीं रहा है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर इसकी आगे कभी भी वेलोसिटी जीरो नहीं होने वाली, क्योंकि इसके बाद से प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा, तो प्रोजेक्टाइल मोशन के ऊपर तो, तो वो नीचे पहुंच जाएगा ना, गिरेगा नीचे यहाँ से, ठीक है, मतलब पूरा तो नीचे नहीं गिरेगा क्योंकि ऑफकोर्स इसके बाद यहाँ पर नीचे जाएगा यहाँ तक ऐसे, और फिर दोबारा से स्ट्रिंग के साथ तो अभी भी कनेक्टेड है ही, राइट। तो यहाँ पर आके दोबारा से स्ट्रिंग टाइट हो जाएगी, ठीक है। फिर यहाँ पर थोड़ा सा ऐसा मोशन होगा जिसको हम स्टडी नहीं कर पाएंगे क्योंकि सिंपल नहीं है ना आगे का, ठीक है। आगे यहाँ पर थोड़ी बाउंसिंग भी हो सकती है। जस्ट एक मिनट रुकना, हेलो, कौन सी? अच्छा वो मैं, अब क्लास में हूँ, दो मिनट में हूँ। ओके, तो अभी यहाँ पर हमारे पास क्या था, मैं क्या कह रहा था तुम्हें कि ऊपर से नीचे आ रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर अब जो है इस लेंथ की वजह से रिस्ट्रिक्ट रहेगा, करेक्ट। तो यहाँ पर थोड़ा सा बाउंसिंग इफेक्ट आएगा बाद में, जैसे अगर तुम यार ऊपर से कोई पार्टिकल को छोड़ते हो रस्सी बांध के तो जंप करता है ना वो ऊपर नीचे ऐसे, तो आगे का हम यहाँ पर थ्योरेटिकल डिस्कशन नहीं कर पाएंगे क्योंकि बड़ा रैंडम मोशन हो जाएगा यहाँ पर, तो इधर के बारे में बात का हमें नहीं पता, लेकिन यहाँ तक हम जरूर से बता सकते हैं कि ये कितनी हाइट लेट से यहाँ पर गेन करेगा, इसके बारे में हम जरूर से डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो आओ इसको भी देख लेते हैं कि यहाँ पर कितनी हाइट ऊपर तक जाएगा, ठीक है। तो वो डिस्कशन हम यहाँ पर कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर इतना तुम्हें जरूर से समझना है कि इस पॉइंट के बाद से Vertical Circle नहीं करेगा। तो ये जो हमने इक्वेशन यहाँ पर अप्लाई की थी इधर, ये वाली, ये वाली हमारे पास वैलिड नहीं है जो मैंने यहाँ पर लिखवाया था तुम्हें, ठीक है। तो ये इक्वेशन यहाँ पर वैलिड नहीं है क्योंकि टेंशन पहले ही जीरो हो जा रही है। क्या लॉजिक सबको समझ में आया? क्या कंसेप्ट सबको क्लियर हुआ ये वाला?
सर
यस।
सर आपने जो बोला था वेलोसिटी के जीरो होने से पहले टेंशन जीरो हो जा रहा, मतलब वेलोसिटी मतलब पहले जीरो होगा उसके बाद टेंशन जीरो होगा, ऐसा कुछ है?
हम्म, पहले टेंशन जीरो होगा ना, ये एंगल 120 के ऊपर था, अगर लेट्स से ये वाली इक्वेशन वैलिड होती तब भी तुम्हारे पास अल्फा 120 डिग्री आ रहा है, राइट। और हमने यहाँ पर देखा, इधर जो हमने देखा कैलकुलेशन तो हमने निकाली, यहाँ पर जो एंगल है 109 डिग्री है, 109 डिग्री के ऊपर ही तुम्हारे पास टेंशन जीरो होगी। तो यानी कि जो 109 डिग्री के आगे का जो मोशन होने वाला है ना, इसके बाद का जो मोशन होने वाला है वो Vertical Circle नहीं है, आगे प्रोजेक्टाइल मोशन है। वही तो मैं चीज तुम्हें कह रहा हूँ। तो वेलोसिटी जीरो वाला केस कभी अचीव ही नहीं होगा यहाँ पर, वेलोसिटी जीरो कभी नहीं होने वाली यहाँ पर। क्या चीज समझ पा रहे हो?
सर जो एंगल वन नाइन पॉइंट समथिंग आया था,
कौन सा समथिंग आया था?
वन नाइन पॉइंट फोर सेवन।
1947, ये 19.47 आया था ना। ये क्या आया था अपने पास यहाँ पर? थीटा आया था। बीटा क्या था? Pi by two plus theta था। तो यहाँ पर मैंने बीटा लिखा,
जी जी सर। जी सर।
ओके। तो इस एंगल के बाद से हमारे पास यहाँ पर क्या होगा? प्रोजेक्टाइल मोशन होगा, ना कि Vertical Circle. तो ये चीज यहाँ पर मेन थी जो इस क्वेश्चन को पहले हमें गलत बना रही थी, इस वजह से वहां पर टेंशन नेगेटिव आई थी क्योंकि चीजें इनकरेक्ट यूज कर रहे थे। ओके, अब बात करते हैं इसके बारे में कि कितनी हाइट ये गेन करने वाला है, राइट। इसको डिस्कस करते हैं, राइट। तो आओ फिलहाल देखते हैं कि क्या हाइट ये गेन करेगा। चीज समझना, पार्टिकल है इस तरह से ऐसे ऊपर की तरफ जाएगा, यहाँ पर ये एंगल थीटा है, थीटा कितना है?
तुमने ये वाला एंगल निकाल लिया था, इसको तुमने थीटा बोला था, इसको भी मैं थीटा नहीं बोल रहा, मेरे को नहीं पता थीटा आएगा या कुछ और आएगा। ये अगर एंगल थीटा है तो यहाँ पर ये वाला एंगल 90 माइनस थीटा होगा और ये वाला जो एंगल बनेगा ये थीटा बनेगा। अगर ये वाला एंगल थीटा है तुम्हारे पास तो यहाँ पर ये वाला एंगल थीटा बनेगा इस तरह से, तो यहाँ पर 90 माइनस थीटा आएगा, ये क्या आएगा 90 माइनस थीटा आएगा। क्या इतनी चीज क्लियर हुई पहली बात? क्या इतना सबको समझ में आया? यस।
Yes sir.
अब इसके बाद मेरे को बताओ कि ये जो मैक्सिमम हाइट अटेन करेगा तब इस पार्टिकल को मैं यहाँ से लॉन्च कर रहा हूँ, क्या उसका फॉर्मूला तुम लोगों को पता है कि मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या होता है? एनीवन? ये जो मैक्सिमम हाइट यहाँ पर अटेन करेगा ये मैक्सिमम हाइट कितनी होगी? प्रोजेक्टाइल मोशन का क्वेश्चन है ना, ये तो क्लास इलेवन का टॉपिक होता है प्रोजेक्टाइल मोशन। बताओ कितनी होती है हाइट? नहीं पता।
Sir sine square theta by two g ये देख।
derivative से।
अब यहाँ पर थीटा ये जो है 90 माइनस थीटा, तो मैं यहाँ पर 90 माइनस थीटा पुट कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इधर जो एंगल है ये जिसके साथ हमने इसको लॉन्च कर रखा है वो 90 माइनस थीटा, तो मैंने यहाँ पर 90 माइनस थीटा पुट किया। तो ये मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला होता है, इजिली निकाल भी सकते हो तुम इसको, कोई बड़ी बात नहीं होती। कैसे निकाल सकते हो इसको तुम अगर निकालना चाहो तो। तुम्हें पता है कि इस पॉइंट के ऊपर इसकी फाइनल वेलोसिटी, मतलब जो फाइनल, अगर तुम इसकी वर्टिकल स्पीड देखो इसके ऊपर यहाँ पर अपने पास जीरो है, ठीक है, तो उस कंसेप्ट से तुम पहले टाइम निकालोगे यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में इसको टाइम कितना लगेगा, और फिर डिस्टेंस वाला फॉर्मूला यूज करते हुए तुम आराम से इसको निकाल सकते हो, ठीक है। मतलब मैं क्या कह रहा हूँ तुम्हें कि पहले इधर से इधर तक तुम क्या डील करो, तुम इसकी फॉर्मूला डिराइव करने का स्टेप बता रहा हूँ तुम्हें मैं यहाँ पर, कि पहले तुम यूज करोगे v is equal to u plus a t, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी वाई कंपोनेंट तुम्हें पता है जीरो आएगा, एक्स कंपोनेंट तुम्हें पता है कि कितना आएगा, एक्स कंपोनेंट कितना है u sine 90 minus theta, yes और नो, क्योंकि अपने पास यहाँ पर इधर है u, तो अपने पास जो वर्टिकल कंपोनेंट आएगा वो कितना आएगा, साइन 90 माइनस थीटा आएगा, ठीक है। तो ये अपने पास आएगा प्लस में 80, ग्रेविटी यहाँ पर जो कि अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रही है तो माइनस जी आएगा, टी आएगा। तो यहाँ से अगर तुम टाइम निकालोगे तो टाइम तुम्हारे पास निकल गएगा u sine 90 minus theta and divide by g, इस तरह से, तो ये टाइम आ जाएगा। इस तरह से अब तुम्हें हाइट निकालने की डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, तो वाई डायरेक्शन में तुम लगाओगे s is equal to u t plus half a t square, u t plus half a t square, ये सारा क्लास सेवन का डिस्कशन है, ठीक है। तो एस तो तुम्हारे पास यहाँ पर बनेगा capital H equal to u, u अपने पास यहाँ पर कितना है, इनिशियल स्पीड होती है यू, राइट। तो यू अपने पास है यहाँ पर कितनी, u sine 90 minus theta, ठीक है, साथ में टाइम तुम्हें पता ही है, u sine 90 minus theta, तो इसका स्क्वायर करा लो ना सीधा, तो यू स्क्वायर आएगा, साइन स्क्वायर आएगा, डिवाइड बाय अपने पास जी आएगा, माइनस में हाफ जी और फिर टी स्क्वायर, यानी कि इस क्वांटिटी का स्क्वायर आएगा, तो u square sine square 90 minus theta and divide by g. तो यहाँ पर वही फॉर्मूला बन जाएगा जो मैंने यहाँ पर थोड़ी देर पहले लिखा था। तो h will become equal to, h will become equal to g u square sine, g से तो जी, एक मिनट रुकना, यहाँ पर नीचे जी स्क्वायर आएगा ना, तो अपने पास यहाँ पर बनेगा u square sine square theta 90 minus theta, right, and divide by two g. तो ये गाइस हमारे पास यहाँ पर हाइट का फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाली हाइट भी हम यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो u की वैल्यू डालो, इस पॉइंट के ऊपर तुम्हारा u कितना है जो तुम्हें पता है, हमने थोड़ी देर पहले निकाल लिया था, ठीक है। Sine square 90 minus theta, theta तुम्हें पता है कि कितना है, उसको यहाँ पर पुट कराओ, ठीक है, तुम्हारे काम हो जाएंगे यहाँ पर। क्या चीज समझ पा रहे हो जो मैं तुम्हें कहना चाह रहा हूँ, राइट। और यहाँ पर साइन 90 माइनस थीटा को तुम सिंपली कॉस थीटा भी लिख सकते हो, साइन 90 माइनस थीटा को तुम सिंपली यहाँ पर कॉस थीटा भी लिख सकते हो। तो अपने पास यहाँ पर बनेगा u square cos square theta and divide by two g. अब यहाँ पर वैल्यूज को जरा पुट करा लो, यू की वैल्यू कितनी आई थी देखना है बस जरा, यू की वैल्यू, यू की वैल्यू कितनी थी, कहाँ गया यू, यू तुम्हारा वीसी, वीडी है, ओके। तो वीडी की वैल्यू देख लो कि क्या निकाली थी तुमने, VD is equal to, okay. तो गाइस हमने वीडी इस एक्सप्रेशन में निकाला था, लेकिन हमें साइन थीटा की वैल्यू पता है अभी कि साइन थीटा क्या है वहां पर, right. Sine theta is one by three, तो यहाँ पर वन बाई थ्री पुट करेंगे और वीडी निकाल लेंगे। तो वीडी स्क्वायर जो अपने पास है यहाँ पर वो क्या है, वीडी स्क्वायर अपने पास यहाँ पर जो है वो जी आर है, साथ में वन माइनस में साइन थीटा था, ठीक है, साइन थीटा टू साइन थीटा था, टू साइन थीटा था, तो वन माइनस में टू साइन थीटा, ओके। तो यहाँ पर पुट करेंगे जी आर वन माइनस में टू बाई थ्री आएगा इस तरह से, तो अपने पास यहाँ पर आया जी आर बाई थ्री, तो ये वी डी स्क्वायर है। तो यहाँ पर जो अपने पास यू है वो अपने पास वी डी है, जो कि अपने पास आएगा under root g r by three इस तरह से। तो ये हमें पता चला यहाँ पर, तो यह आया जी आर बाई थ्री, ठीक है। इसका स्क्वायर करेंगे तो ये जी आर बाई थ्री आएगा, साथ में कॉस स्क्वायर थीटा। अब साइन थीटा तुम्हारे पास वन बाई थ्री था, तो कॉस थीटा कितना आएगा, कितना है यहाँ पर, अंडर टू बाई थ्री आ गया क्या, सॉरी ये नाइन बनेगा ना, तो एट बाई नाइन का अंडर रूट आएगा, तो यानी कि अंडर रूट एट यानी कि two root two divide by three. क्या इस चीज के अंदर किसी को डाउट है, क्लियर है चीज, ठीक है। तो ये बनेगा two root two divide by three cos theta, okay. तो अपने पास यहाँ पर आएगा कितना, एट डिवाइड बाई नाइन, क्योंकि कॉस स्क्वायर थीटा था ना यहाँ तो, और डिवाइड बाई टू जी है ही, तो जी से जी कट गया। अपने पास यहाँ पर जो हाइट एच आएगी वो कितनी आएगी, ये आएगी, ये वन है और यहाँ पर फोर कर लोगे इसको, तो अपने पास बनेगा four by twenty seven r.
इस तरह से, तो ये हाइट आएगी। तो अगर लेट्स से तुमसे टोटल हाइट पूछी जाती है कि कितनी हाइट अटेन कर रहा है, कि लेट्स से ग्राउंड लेवल से यहाँ पर शुरू हुआ है, ग्राउंड लेवल से शुरू हुआ है और किस हाइट तक जा रहा है टेंशन जीरो रखते हुए, इस पॉइंट के ऊपर तुम्हारी टेंशन जीरो, ये पॉइंट डी है, यहाँ टेंशन इक्वल टू जीरो है। ये तुमने यहाँ पर निकाल लिया एच, ठीक है, एच तुम्हें पता है कि कितना है, एच तुम्हारे पास है four by twenty seven R, और ये वाले तुम्हें नीचे वाली पता है आर है। तो अगर इस टोटल हाइट को देखो तो ये टोटल हाइट, तो H dash is equal to H plus R है, तो यानी कि अपने पास है four by twenty seven of R plus में आर, तो इसको ऐड कराओगे तो thirty one divide by twenty seven R आ जाएगा इस तरह से, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। क्या ये डिस्कशन यहाँ पर सबको समझ में आया जो हमने इस क्वेश्चन के अंदर किया? ठीक है, तो ये था गाइस यहाँ पर कंप्लीट डिस्कशन हमारा एक Vertical Circle की प्रॉब्लम का, जहां पर हमने डिस्कस किया कि जिस पॉइंट के ऊपर हमारे पास टेंशन जीरो हो रही है उसके आगे का मोशन कैसा होगा, ठीक है, प्रोजेक्टाइल मोशन होगा। साथ हमने यहाँ पर बात की कि कितनी मैक्सिमम हाइट ये गेन कर पाएगा, ठीक है। सॉरी ये ये चीज मैंने गड़बड़ कर दी, फिगर गलत बना दी मैंने। ये अपने पास यहाँ पर टेंशन जीरो इस पॉइंट के ऊपर हो रही है यहाँ पर, और इसके बाद फिर यहाँ पर ये प्रोजेक्टाइल मोशन करा था और हमने इसकी हाइट की बात की थी, ठीक है। टेंशन इस पॉइंट के ऊपर जीरो हुई है, ओके, तो यहाँ पर टेंशन जीरो हो गई, ये पॉइंट डी है इधर, ओके, और यहाँ पर अपने पास ये मैक्सिमम हाइट वाला पॉइंट है। समझ में आया सभी को, राइट? तो ये चीजें गाइस अपने पास यहाँ पर इस तरह से रहेंगी, ओके, ऑल गुड। कोई डाउट किसी को किसी पॉइंट पे? एनीवन?
सर।
यस।
सर जो वर्टिकल मोशन में कभी वेलोसिटी की वैल्यू जीरो होता है?
Vertical motion में टॉप मोस्ट पॉइंट पे होता है ना, तो अच्छा Vertical Circle की बात कर रहे हो तुम?
अ, जी sir, vertical circle.
Vertical circle में नहीं होता है तुम्हारा किसी पॉइंट के ऊपर, अगर वेलोसिटी जीरो हो गया तो फिर Vertical Circle कंप्लीट नहीं हो पाएगा ना। जैसे तुम सिंपल पेंडुलम को देखो, सिंपल पेंडुलम तुम्हारे पास पार्ट ऑफ Vertical Circle होता है, उसके एक्सट्रीम पॉइंट के ऊपर जीरो वेलोसिटी होती है। लेकिन अगर मान लो यहाँ पर वेलोसिटी जीरो ना होती तो फिर ये कंप्लीट Vertical Circle कर जाता। क्या चीज समझ पा रहे हो? ठीक है, तो अगर 90 डिग्री से पहले, मतलब जो मगर लेट्स मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ और 90 डिग्री कवर करने से पहले तुम्हारी वेलोसिटी जीरो हो जा रही है, तो दोबारा से उसी पाथ को ट्रेस बैक करेगा, सिंपल पेंडुलम की तरह तुम्हारे पास ऑक्सीलेट करेगा।
जी सर।
लेकिन अगर वो इस 90 डिग्री के एंगल को क्रॉस कर जाता है, उसके बाद फिर आगे का जो मोशन होगा वो प्रोजेक्टाइल मोशन होगा। क्या चीज समझ पा रहे हो जो मैंने अभी बोला?
जी सर।
ठीक है, तो ये केस है। कोई डाउट यहां तक अभी? आज के लिए सिर्फ इतना रखते हैं, ठीक है, आगे का हम नेक्स्ट सेशन के अंदर कंटिन्यू करेंगे। यहां तक कोई डाउट हो किसी को तो पूछ सकते हो। क्या सारी चीजें अच्छे समझ में आ गई हैं?
सब क्लियर है?
यस।
यस।
ओके then, तो गाइस फिर न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करना, कल का तुम्हारा ऑफ ही रहेगा, ठीक है। तो क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करोगे असाइनमेंट से यहाँ से इस टॉपिक तक के, vertical circle तक के। और मैंने एक पीडीएफ कल शेयर की थी तुम्हारे साथ जिसके अंदर जेई के कुछ क्वेश्चंस थे, तो उनको भी तुम एक बार देख सकते हो। 17 क्वेश्चन है, सॉल्व क्वेश्चन है, तो फटाफट से उन क्वेश्चन से तुम निकल जाओगे, तुम्हारी काइंड ऑफ प्रैक्टिस भी हो जाएगी, ठीक है। और बाकी असाइनमेंट्स के तो क्वेश्चन तुम्हारे पास हैं, जहां पर तुम्हारे पास जैम, जेस, टीएफआर के क्वेश्चन हैं, ठीक है।